Good evening students, EAD ONLINE CLASSES के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि आप लोगों की आज की क्लास है, आप लोगों की सात बजे से स्टार्ट होकर नौ बजे तक आप लोगों की आज की क्लास रहेगी। तो दो घंटे हम लोग कंटिन्यूअस क्वेश्चंस को करेंगे। आप लोगों को पता है अब एग्जाम बहुत पास है, तो कहीं ना कहीं ये आप लोगों के लिए एक अंतिम प्रहार रहेगा क्वेश्चंस का। तो सभी स्टूडेंट्स एक बार क्लास को शेयर कर दें जिससे कि हम लोग क्लास को स्टार्ट कर पाए। तो देखो आप लोगों को पता है कि काफ़ी लंबे टाइम से आप लोगों की शाम की क्लास ऑफ है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए आप लोगों की क्लास सात से आठ भी रहेगी एंड then उसके बाद आठ से नौ भी रहेगी। तो दो घंटे हम लोग कंटिन्यूअस दो घंटे हम लोग क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। तो सभी स्टूडेंट्स एक बार क्लास को शेयर कर दें, then उसके बाद ही हम लोग स्टार्ट कर पाएंगे आज का अपना सेशन। और सभी लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि कैसे हैं आप सभी लोग। तो देखो आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा वैकेंसीज आप लोगों को नजर आने वाली हैं। स्टेट्स में ही अगर हम लोग बात करें तो उत्तराखंड में ही आप लोगों की लगभग अप्रॉक्सीमेटली सात सौ आठ सौ वैकेंसीज जेई में आने वाली है। तो सभी लोग प्रिपेयर रहें। और देखो अब आप लोगों को अपने अपने स्टेट में सभी जगह कुछ ना कुछ वैकेंसीज नजर आ रही है। अब टाइम है कि आप लोग अच्छे से मेहनत करें, अच्छे से पढ़ाई करें और कम से कम एक सीट तो अपने नाम करनी ही है। चलिए तो सभी स्टूडेंट्स एक बार क्लास को शेयर कर दें, उसके बाद ही हम लोग स्टार्ट कर पाएंगे आज का अपना सेशन। तो देखो आप लोगों की सात से आठ भी रहेगी एंड then उसके बाद आठ से नौ भी ये क्लास आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो DFCCIL का सभी लोगों ने फॉर्म फिलअप किया होगा, जिन्होंने नहीं भी किया है उनके लिए भी हेल्प करेगा, क्योंकि आपको पता है आने वाले टाइम में बहुत ही सारे एग्जाम्स हैं। तो अगर एग्जाम्स हैं बहुत सारे तो आप लोगों को पता है कि आप एग्जाम के तुरंत पहले पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो ऐसे भी पेपर नहीं क्रैक होगा। तो पेपर को क्रैक करने के लिए पहले से तैयार रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो सभी स्टूडेंट्स एक बार क्लास को शेयर कर दें, then उसके बाद ही हम लोग स्टार्ट कर पाएंगे आज का अपना सेशन। गुड इवनिंग भाई सभी लोगों को गुड इवनिंग। देखें तो मुकेश गुप्ता जी, शशांक जी, लक्ष्य कुमार जी, रंजू जी, बबलू जी, अनुभव जी, सभी लोगों ने ज्वाइन कर लिया है, बहुत अच्छे। तो सभी स्टूडेंट्स एक बार क्लास को शेयर करते हुए चलें, then उसके बाद ही हम लोग स्टार्ट कर पाएंगे आज का अपना सेशन। तो देखो आप लोगों को पता है कि काफी लंबे टाइम के बाद हमारी क्लास स्टार्ट हो रही है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स को मार्क करें। अब देखना आप लोग कितना सही कर पा रहे हैं। अगर मैं कहूं तो आप लोगों के 35 प्लस 45 क्वेश्चंस आप लोगों के आज के प्रैक्टिस सेट में हैं। 35 प्लस 45 ये क्वेश्चंस आप लोगों को नजर आएंगे। कोशिश करनी है एक एक सिंगल आंसर आप लोग करेक्ट करें, क्योंकि जब कोशिश करोगे तो ऑटोमेटिक आप लोगों से गलती नहीं होगी। देखो बोला गया है specific gravity for most of the building stone lies between. क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का?
सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाएगा, और आप लोगों ने कोशिश करनी है कि एक सिंगल क्वेश्चन आप लोगों का गलत ना हो। फर्स्ट क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। आप लोग अगर हम स्टोन की बात करते हैं, बिल्डिंग स्टोन्स की, तो हमारी स्पेसिफिक ग्रेविटी कहाँ से कहाँ तक लाई करती है, क्वेश्चन आपसे ये पूछा है। तो बताएं, ए ऑप्शन आप लोगों की नज़र में करेक्ट है, बी करेक्ट है, सी करेक्ट है या डी करेक्ट है। देखो अगर हम लोग स्टोन्स की बात करते हैं तो आप सभी लोगों को पता है कि स्टोन्स में अगर आपसे स्टोन की स्ट्रेंथ पूछी जाए कि क्या स्ट्रेंथ देखने को मिलती है, तो हम लोग कहते हैं कि 100 एम पी ए, 100 एम पी ए आप लोगों को क्या नजर आती है, इसकी स्ट्रेंथ नजर आती है 100 एम पी ए। इसी तरीके से अगर आप लोगों से इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी पूछी जाए तो हम लोग क्या कहते हैं, 2.7। स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी नजर आती है, 2.7 नजर आती है। तो यहीं पर क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि most of the building stones में स्पेसिफिक ग्रेविटी आपको कितनी नजर आती है। तो सभी लोग रिस्पॉन्स करो भाई जल्दी से, क्या आंसर्स आप लोगों की नजर में होना चाहिए। और सभी लोग क्लास को भी शेयर कर दो। देखो काफी लोगों को पता नहीं होगा, अपने साथ वालों को आप लोगों ने शेयर करना है। तो देखो 2.7 आप लोगों का कहाँ से कहाँ तक लाई कर रहा है, 2.5 से लेके 3 तक लाई कर रहा है। इसका मतलब कौन सा ऑप्शन करेक्ट जाएगा बताओ, सी ऑप्शन आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट होगा। सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। ये देखो सेकंड क्वेश्चन में जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज, ये क्वेश्चन आप लोगों का बनता है कि आप लोगों का मैक्सिमम लिमिट पानी के एब्जॉर्ब की अगर हम बात करें, वाटर एब्जॉर्प्शन हम लोगों को क्या नजर आता है, तो हम जनरली कहेंगे कि सैंडस्टोन में आप लोगों का 10% तक वाटर एब्जॉर्ब करता है। इसी तरीके से limestone and granite, trap, shale, gneiss, slate, quartzite, इन सब में आप लोग देख सकते हैं कि हमारा जो वाटर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी होती है वो काफी कम होती है। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। सेकंड क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स को मार्क करो। तो अनुभव कौशल जी, मुकेश गुप्ता जी, लक्ष्य कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ भाई, वेरी गुड। सभी स्टूडेंट्स क्लास को एक बार शेयर कर दें और आंसर्स करके बताओ। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, पी आप लोगों के पास स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी है आपके सीमेंट की। पी क्या है आपकी स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी है of the given cement sample. यहाँ पे बोला गया है कि सीमेंट पेस्ट में हम लोग कितना पानी को ऐड करेंगे, कितना क्वांटिटी ऑफ वाटर को आप लोग ऐड करेंगे इनिशियल सेटिंग टाइम को फाइंड आउट करने के लिए। तो रिस्पॉन्स करो कौन सा ऑप्शन आपकी नज़र में करेक्ट है, आंसर्स मार्क करें सभी लोग। तो भाई सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स कर रहे हैं, शशांक जी, बबलू जी, मुकेश गुप्ता जी, करण जी, वेरी गुड। भाई सभी लोग एक बार क्लास को शेयर करते हुए भी चलें, जिससे कि सभी लोग क्लास से कनेक्ट हो जाएं और, और आप लोगों को भी एक अच्छा खासा कंपटीशन देखने को मिले। इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा, सभी लोग आंसर्स कर रहे हैं 0.85 multiply by P percent of weight of cement, it means option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर।
तो आपको पता होना चाहिए point eight five multiply by P percent of the weight of cement. ये क्या कहलाता है आप लोगों का? स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी कहलाता है। स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी के लिए मतलब हम इतने वाटर को ऐड करते हैं। अगर आपसे बोला जाए स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी हो गया, इनिशियल सेटिंग टाइम हो गया, फाइनल सेटिंग टाइम हो गया, इसे आप लोग कौन से एपरेटस से फाइंड आउट करते हैं? तो आपका आंसर जाता है विकाट एपरेटस। क्या नाम जाता है आप लोगों का आंसर? विकाट एपरेटस। तो देखो अगर हम इसमें बात करें तो आपने ध्यान रखना है जो नॉर्मल कंसिस्टेंसी आप लोगों को नजर आती है वो आप लोगों की 30% कंसिस्टेंसी हम लोगों को नजर आती है। अगर हम यहाँ पे वैल्यू की बात करें तो 25 से 35% क्या करता है आप लोगों की वैल्यू यहाँ पे वेरी करती है। समझ पाए? आगे चलते हैं हम लोग थर्ड क्वेश्चन के साथ। आंसर्स करो भाई, देखो कोशिश करनी है 35 प्लस 45 सारे क्वेश्चंस आप लोगों के करेक्ट होने चाहिए, गलती की कोई भी गुंजाइश नहीं है। चलिए आंसर्स करो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन का। अब तो पेपर पास में है, और भी अगर आप लोग आने वाले टाइम में किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो सबके लिए बेनिफिशियल है ये class. Next question, in which of the following pairs both trees yield softwood. आप लोग बताएं कि यहाँ पर ऐसी कौन सी ट्रीज है जो कि आप लोगों को सॉफ्टवुड नजर आती है। तो देखो दो तरीके की लकड़ी आपको नजर आती है, एक है सॉफ्टवुड, एक है हार्डवुड। क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है कि सॉफ्टवुड में आपका आंसर क्या जाना चाहिए। देवदार एंड शीशम को आंसर करोगे, चीड़ एंड साल, साल एंड टेक या चीड़ एंड देवदार, बताओ। करो भाई रिस्पॉन्स करें सभी लोग, और सभी लोग क्लास को भी शेयर करें। देखो आपके साथ वालों को पता नहीं होगा आज कि क्लास 7 बजे से है। करें आंसर्स करके बताएं सभी लोग, आंसर्स क्या जाएगा बताओ। देखो शीशम साल आप लोगों की किस में आ गई बताओ, शीशम साल टेक किस में आ गई, हार्डवुड में आ गई। तो आंसर्स क्या जाएगा थर्ड क्वेश्चन का, डी, वेरी गुड, चीड़ एंड देवदार, चीड़ एंड देवदार आप लोगों की सॉफ्टवुड है। बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन को आंसर्स करो। Suitable foundation for steel column is, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन, जैसा कि DFCCIL का बिल्कुल पैटर्न आपने देखा है, एकदम बेसिक क्वेश्चंस आप लोगों के आते हैं, बस इसमें अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं। ये नहीं कि हम लोगों को सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं तो पेपर में भी हम सब ठीक करके आएंगे। भाई पेपर में आपके अप्रोक्सीमेटली सब ठीक होने चाहिए। वैसे देखो गलती में अगर देखो, जब हम सोचते हैं कि हमारे सारे क्वेश्चन ठीक हैं, तब जाके 5-10 क्वेश्चन तो वैसे ही गलत निकल जाते हैं। तो आपने ये समझना है कि पेपर को पूरा ठीक करना है। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। स्टील कॉलम में आप लोग जनरली कौन सी फाउंडेशन को प्रोवाइड करते हैं? तो बबलू जी, डेविड जी, मुकेश गुप्ता जी, अनुभव जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, सभी लोग क्लास को भी शेयर करें और आंसर्स करके बताएं। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो।
तो जब हम स्टील कॉलम्स की बात करते हैं तो हमारे पास कौन सी फाउंडेशन है? Grillage foundation. Option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर। तो हम क्या कहते हैं कि स्टील कॉलम्स में जनरली हम लोग किस तरीके की फुटिंग प्रोवाइड करते हैं? ग्रिलेज फुटिंग को हम लोग प्रोवाइड करते हैं। ये देखो, आप लोग डायग्राम में भी देख सकते हो, जनरली ये स्टील बीम्स को आप लोग इस तरीके से प्रोवाइड करते हो। आप लोग जैसे कि डायग्राम में देख पा रहे हो कि ये स्टील बीम्स है आप लोगों की, यहाँ पे भी बीम आप लोगों की प्रोवाइडेड है और यहाँ पे भी आप लोगों की बीम प्रोवाइडेड है। और इस तरीके से कॉन्क्रीट का पैड आप लोगों को नजर आता है और ये आप लोगों का कॉलम है और कॉलम में आपको क्या नजर आती है, इसके नीचे आयरन प्लेट नजर आती है। तो ये है आप लोगों की ग्रिलेज फाउंडेशन जो कि जनरली स्टील कॉलम्स में हम लोग प्रेफर करते हुए चलते हैं। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो भाई, देखते हैं क्लास में कौन सही आंसर्स करके बताते हैं। करें भाई आंसर्स करो सभी लोग, और सभी लोग क्लास को भी शेयर करते रहें जिससे कि सभी लोग क्लास को ज्वाइन कर लें। अब देखो आज क्लास आप लोगों की अचानक से सात बजे है, ठीक है, मतलब पहले से इन्फॉर्म नहीं किया था, तो आप लोग अपने फ्रेंड्स को जरूर इन्फॉर्म करो जिससे कि सभी लोग क्लास से कनेक्ट हो जाएं। बताओ सॉइल की मैक्सिमम बियरिंग कैपेसिटी आपको कौन सी ऐसी सॉइल है जिसकी मैक्सिमम बियरिंग कैपेसिटी नजर आती है? Soft rock, coarse sand, fine sand, sand clay mixture. सोचो, समझो और आंसर्स करो। करें भाई आंसर्स करें सभी लोग। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए? सभी लोग बहुत अच्छे रिस्पॉन्स कर रहे हैं भाई। आप लोगों की ये जो क्लास है DFCCIL के लिए जा रहे हो आप लोग तो भी बेनिफिशियल है, और किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो भी आप लोगों के लिए बेनिफिट ही है। अब देखो बी आंसर आ रहा है कोर्स एंड, बहुत अच्छे भाई। रॉक से ज्यादा भी किसी की स्ट्रेंथ हो सकती है क्या? तो आप लोगों से क्वेश्चन ने क्या बोला है, maximum bearing capacity of soil is that of, तो आंसर्स आप लोगों का क्या जाएगा बताओ? सॉफ्ट रॉक जाएगा, सॉफ्ट रॉक। देखो अगर हम लोग यहाँ पे बियरिंग कैपेसिटी की बात करते हैं तो आपको ध्यान होना चाहिए रॉक में आपको कितनी देखने को मिलती है, three two four zero. Soft rock देखो चार सौ चालीस, कोर्स सैंड की भी देखो अप्रोक्सीमेटली चार सौ चालीस ही आपको नजर आती है। लेकिन सॉफ्ट रॉक और कोर्स सैंड दोनों में अगर ऑप्शन में है तो फर्स्ट प्रायोरिटी का ऑप्शन हमेशा रॉक जाएगा, सॉफ्ट रॉक जाएगा, राइट। क्योंकि आपको पता है भाई रॉक के डिसइंटीग्रेट से ही तो सॉइल आई है, तो सबसे प्रायोरिटी में कौन सा जाएगा, पेरेंट में कौन जाएगा आपका, रॉक जाएगा। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, आंसर्स को मार्क करें भाई सभी लोग। EAD में वैकेंसीज आई हैं, हाँ जी बिल्कुल, देखो वैकेंसीज आई हैं। आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, एक दो साल का तो होना ही चाहिए, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो अगर आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस है तो। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। A watertight chamber which becomes a permanent part of the construction work is known as। बहुत ही शानदार क्वेश्चन, आंसर्स करो भाई, आंसर्स क्या होना चाहिए। और आप लोग इतने कम क्यों हो भाई? सुबह क्लास हो रही है तो भी आप लोगों की यही हाल है, शाम हो रही है तो भी यही हाल है। अब आपने कौन से टाइम में पढ़ना स्टार्ट किया है तो उसी टाइम में आप लोगों की क्लास लगा देंगे। दिन में पढ़ते हो क्या आप लोग आजकल?
करो इस क्वेश्चन का आंसर भाई। सभी लोगों को गुड इवनिंग, सभी लोगों को शुभ संध्या। और सभी लोग भाई अपने साथ वालों को शेयर कर दो क्लास। काफी लोग कहेंगे हमें तो पता ही नहीं लगा कि क्लास कब हुई और कब खत्म हो गई। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। देखो कॉफर डैम क्या होता है, जनरली कॉफर डैम ये होता है कि आप लोग डैम में, अगर डैम में आप लोग कोई रिपेयरिंग वर्क कर रहे हैं तो या हम लोग कहें कि आप लोग कोई टेम्परेरी स्ट्रक्चर बना रहे हैं कुछ टाइम के लिए पानी को स्टोर करने के लिए, उसके बाद जब आपका काम खत्म हो गया तो आपने इस कॉफर डैम को रिमूव कर दिया। ये तो है कॉफर डैम। क्वेश्चन तो आपसे कह रहा है ऐसा कौन सा वाटर टाइट चैम्बर है जो कि हमारे कंस्ट्रक्शन वर्क का परमानेंट पार्ट है। ऐसा नहीं कि इसको रिमूव कर दें काम हो जाए, ऐसा नहीं। तो बताओ कौन सा है, आंसर क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का? यस, केशन आप लोगों का आंसर जाएगा भाई, केशन, बहुत अच्छे, option number D correct answer. देखो कॉफर डैम के बारे में मैं ये बताना चाहूंगी आप लोगों को, इसको हम लोग बिल्ड करते हैं within a body of water या हम इनक्लोज एरिया में करते हैं। कहाँ पे यूज करते हो कॉफर डैम को? जहाँ पे देखो आपको रिपेयरिंग करनी है कोई परमानेंट डैम में, तो उसके पानी को कलेक्ट करने के लिए आपने कुछ टाइम के लिए डैम बनाया, जब उसका काम आपका अच्छे से हो गया तो उसके बाद आपने इसको रिमूव कर दिया। तो कॉफर तो क्या है, एक टेम्पररी स्ट्रक्चर है। और इसी तरीके से अगर देखो केशन की बात करो तो केशन आप लोगों का बेसिकली परमानेंट स्ट्रक्चर रहता है आप लोगों का, ठीक है। तो ये बात आपने ध्यान रखनी है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करें भाई सभी लोग। अब एक क्लास को शेयर कर दो, सातवें क्वेश्चन तक ही पहुंचे हैं अभी हम लोग। अच्छे से आंसर्स करो। देखो अभी तक जितने भी पेपर्स हुए हैं सभी स्टूडेंट्स का यही रिस्पॉन्स है कि क्लास से मैक्सिमम क्वेश्चंस देखने को मिले थे। अब देखने को मिले थे कहते हो आप लोग, अब ये मैं आप लोगों के मुंह से सुनना चाहती हूँ कि क्लास से सारे क्वेश्चंस मिले थे और हम सब ठीक करके आए, तब तो देखो एक पॉजिटिविटी है। अब आपने क्लास में देखे क्वेश्चंस करके नहीं आए तो क्या फायदा। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो, बताओ ऐसा कौन सा टिम्बर है जिससे आप लोग क्या करते हैं, खेलों की सामग्री बनाने में इसका उपयोग कर रहे हैं। Which of the following timbers is suitable for making sports goods? बताओ संजय चौधरी जी, रंजन जी, यावर जी, मुकेश गुप्ता जी, बबलू जी, डेविड जी, सभी लोग एकदम शानदार रिस्पॉन्स के साथ भाई, बहुत अच्छे। इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा बताओ? Mulberry. Very good, option number A आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा, मलबेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को आंसर करो। एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो कि यूज हो रहा है to observe a distant object is called. आप यहाँ खड़े हो और आपको दूर की चीज को क्या दिखाई दे रहा है, आपको पास दिखाई दे रही है, मतलब दूर की चीज जो कि आप ऐसे नहीं देख सकते हैं इसको विजिबल करा रही है। तो आप लोगों का आंसर क्या होना चाहिए बताओ, इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो भाई सभी लोग, क्या आंसर्स करोगे? The instrument use to observe a distant object is called. दूर की वस्तु को देखने के लिए, दूर के ऑब्जेक्ट को देखने के लिए आप लोग किसे यूज करते हैं? सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन का।
क्या लग रहा है आप लोगों को? टेलीस्कोप, बहुत शानदार। माइक्रोस्कोप नहीं लग रहा। माइक्रोस्कोप क्या करते हैं? छोटी चीज को बड़ा करके देखते हैं। यहाँ पे बोला है कि दूर की चीज को पास देख रहे हो, इसका मतलब टेलीस्कोप। आंसर्स क्या जाएगा बताओ? सी ऑप्शन के साथ आप लोगों का आंसर जाएगा। बहुत बढ़िया। नवे क्वेश्चंस में चलते हैं, आंसर्स को मार्क करो भाई। इस क्वेश्चन का आंसर्स करो, आप लोगों के अकॉर्डिंग आंसर्स क्या जाएगा बताएं। The disease of dry rot in timber is caused by. Dry rot की अगर हम बात करते हैं तो हमें टिम्बर में किसकी वजह से नजर आता है? सभी लोग जल्दी से आंसर्स करो भाई, क्या आंसर जाना चाहिए। और सभी लोग क्लास को भी शेयर कर दो। आज देखो कितने लंबे टाइम, अप्रोक्सीमेटली एक हफ्ता हो गया। पिछले फ्राइडे आप लोगों की शाम की आठ बजे की क्लास हुई थी, उसके बाद आज ही आठ बजे की क्लास हो रही है आप लोगों की, सात से नौ। तो भाई सभी लोग इस खुशी में शेयर कर दो क्लास को। इस क्वेश्चन का आंसर मार्क करो कि आंसर क्या जाना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग। ड्राई रॉट, तो देखो हम लोग क्या कहते हैं ड्राई रॉट में, हम लोग क्या कहते हैं, वेंटिलेशन जब प्रॉपर ढंग से नहीं मिल पाता है, lack of ventilation, ventilation proper ढंग से नहीं मिल पाता है तो आपकी टिम्बर ड्राई पाउडर के फॉर्म में चेंज होने लगती है और इसी को हम ड्राई रॉट कहते हैं। अगर मैं वेट रॉट की बात करूं तो वेट रॉट कंडीशन हमें तब देखने को मिलती है जब आपकी टिम्बर एकदम से आप सुखा रहे हैं, एकदम से गीला कर रहे हैं, alternate wet and drying condition जब नजर आती है तो आपको वेट रॉट कंडीशन नजर आती है। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। एक brick with its shorter face in the direction of wall, wall की डायरेक्शन में इसका जो शॉर्टर फेस आप लोगों को नजर आ रहा है इसको हम लोग क्या नाम देते हैं? मैम वो पेपर भी नहीं कराया। अब देखो क्लास ही आप लोगों की काफी लंबे टाइम बाद हो रही है, ठीक है। अब धीरे धीरे करके सारे पेपर करा देंगे भाई, टेंशन ना लो। अभी पेपर आप लोग मान के चलो नवंबर दिसंबर में है, मतलब अक्टूबर का महीना जो हमारे लिए रहेगा वो बहुत ही मेजर रोल प्ले करेगा हमारे सिलेक्शन के लिए। चलिए इस क्वेश्चन को आंसर्स करो, आंसर्स क्या जाएगा? सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन का, क्या आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग होना चाहिए। वॉल की डायरेक्शंस में आप लोगों को जो ब्रिक का शॉर्टर फेस नजर आता है इसे क्या बोलते हैं? यस, इसे हेडर बोलते हो आप लोग। क्या बोलते हो इसे? हेडर बोलते हो, हेडर। और ध्यान रखेंगे लॉन्गर फेस बोला होता तो स्ट्रेचर। अब ये तो बात रही ब्रिक में, ब्रिक में तो साफ साफ लिखा है कि शॉर्टर फेस होगा या आपका लॉन्गर फेस होगा। अगर आपके स्टोन में लिख दिया जाए तो स्टोन में आप लोग कहोगे कि वॉल की डायरेक्शन के पैरेलल आपको स्ट्रेचर नजर आता है, परपेंडिकुलर आप लोगों को हेडर नजर आता है। समझ पाए? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर्स को मार्क करो। देखो भाई बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपके सामने।
तो संजय चौधरी जी, लक्ष्य कुमार जी, मुकेश गुप्ता जी, डेविड जी, यावर जी, सभी लोग एकदम शानदार रिस्पॉन्स के साथ भाई, बहुत अच्छे। सभी लोग क्लास को भी शेयर करें और इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। आप लोगों के अकॉर्डिंग आंसर क्या जाएगा? आप ब्रिक के पोर्शन को कट कर रहे हैं अक्रॉस दी फुल विड्थ, उसकी चौड़ाई के अलोंग। आप लोगों को पता है अगर हम ब्रिक की बात करें तो आप लोगों को पता है कि कुछ इस तरीके से आप लोगों को ब्रिक नजर आती है, कुछ इस तरीके से। अब आप लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर हम इस ब्रिक में बात करें तो अगर आप लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि हम लोग इस ब्रिक के विड्थ के अलोंग, आपको पता है ये तो लेंथ होगी, ये विड्थ के अलोंग अगर आप लोग कट कर रहे हैं इसकी फुल विड्थ के अलोंग, तो बताओ ये कौन सा क्लोजर है। आज गलत मत करना इसको, आंसर्स मार्क करें सभी लोग, सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें। अक्रॉस दी फुल विड्थ में हम लोग जो ब्रिक का पोर्शन कट करते हैं इसे बोलते हैं bat. Right answers D option के साथ, क्या जाएगा डी ऑप्शन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन को आंसर्स करो। देखो भाई बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, आजकल आप लोगों का बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन चल रहा है, ठीक है, ड्राफ्टमैन के कोर्स में, तो देखो उसमें हम लोगों ने पढ़ा है भाई, यहाँ पे अगर स्टूडेंट्स होंगे तो आंसर्स करेंगे, बाकी लोगों को भी देखो आता ही होगा। आंसर्स मार्क करो। A groove provided on the underside of the coping to keep rainwater clear of the wall is known as. देखो कोपिंग वेदरिंग करके एक पूरा आप लोगों के पास स्ट्रक्चर होता है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, ग्रोव को कट करते हैं जिससे कि पानी आपके वॉल पे ना आए, ठीक है। तो आप लोग कहते हैं to keep the rain water clear of the wall, जिससे कि हमारी जो वॉल है उसमें कोई भी बारिश ना आए तो क्या होगा, वो खराब नहीं होगी। तो आप लोग देखते हैं कि कुछ इस तरीके से आप लोगों ने देखा होगा, तो इस तरीके से क्या होता है कि ग्रोव को कट करते हैं, इस तरीके से आप लोगों का ग्रोव कट करते हैं। बताओ इस जो ग्रोव को कट कर रहे हैं ये पूरा तो आपका कोपिंग कहलाता है, और इसमें जो ग्रोव को कट करते हैं कि वॉल के अंदर पानी ना आए, तो इसे क्या नाम देते हो? करण जी, डेविड जी, सभी लोग बहुत शानदार आंसर के साथ, विजय जी वेरी गुड। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम थ्रॉटिंग बोलते हैं। क्या बोलते हो आप लोग इसे? थ्रॉटिंग। बहुत अच्छे, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। क्या बोलेंगे इसे? थ्रॉटिंग। अब देखो थ्रॉटिंग की अगर हम बात करते हैं तो थ्रॉटिंग में आप लोग देख सकते हो, देखो ये तो पूरा इस तरीके से हमें नजर आता है कोपिंग, और थ्रोटिंग की अगर बात करें तो ये हमारा ग्रोव को हम लोग कट करते हैं under side of the projecting elements, जैसे कि आपका सिल्स, कॉर्नर्स, कोपिंग ये सब होता है। इसी में हम लोग क्या करते हैं, आप लोग एक प्रोजेक्टिंग एलिमेंट को कट करते हैं, एक ग्रोव को कट करते हैं, जिससे कि आपकी वॉल सरफेस क्या रहे, हमेशा क्लीन रहे, उसमें आपका रेन वाटर ना आए। नेक्स्ट क्वेश्चन को आंसर्स करें। इस क्वेश्चन का आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या जाएगा बताओ। When large openings are to be made in existing wall, the type of temporary work used is.
आपके पास पहले से ही वॉल प्रेजेंट है, पहले से जो वॉल प्रेजेंट है उसमें हम लोग लार्ज ओपनिंग कर रहे हैं, इसके लिए जो हम टेम्पररी वर्क को यूज कर रहे हैं उसे हम क्या कहते हैं, बताओ। करो भाई आंसर्स करो, सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा इस क्वेश्चन का। 13 का ए रैकिंग, बहुत अच्छे। अंडरपाइनिंग, देखो अंडरपाइनिंग तो हम लोग उस वर्क को कहते हैं जब एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर है उसमें हम टेम्पररी वर्क तो कर रहे हैं, लेकिन हम लोग क्या कह रहे हैं कि उसमें ऐसे ओपनिंग्स वगैरह प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, जैसे फाउंडेशन में वर्क हो रहा है तो वहां पे कर रहे हैं एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर में। स्ट्रक्चर में यहाँ पे बोला गया है कि वॉल जो पहले से आपकी वॉल एग्जिस्टिंग वॉल प्रेजेंट है उसमें लार्ज ओपनिंग कर रहे हो, तो बताओ यहाँ पे कौन सा type of temporary work use होता है। करें भाई सभी लोग रिस्पॉन्स करो, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए इस क्वेश्चन का। देखो अगर हम लोग बात करें तो जो डेड शोर आप लोगों का यूज होता है उसे हम लोग अपनी वॉल या रूफ के में प्रोवाइड के लिए या हम कहें उसके वर्टिकल सपोर्ट के लिए हम डेड शोर को यूज करते हैं। When the lower part of the wall has to be removed for the purpose of providing at an opening in the wall. तो हमारे पास यहाँ पे क्या आंसर जाएगा बताओ, डेड शोर आप लोगों का आंसर जाएगा। रैकिंग शोर की अगर बात करें तो रैकिंग आपका इंक्लाइंड स्ट्रक्चर को सपोर्ट करने के लिए होता है। अंडरपाइनिंग की बात करें तो फाउंडेशन में जैसे कुछ प्रॉब्लम आई है तो यहाँ पे जो टेम्परेरी सपोर्ट को प्रोवाइड करके आप फाउंडेशन को क्या कर रहे हैं, रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं कह सकते हैं, तो अंडरपाइनिंग आप लोगों का आता है। तो गलती नहीं करनी है आप लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर्स करें भाई सभी लोग, इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाएगा, सभी लोग आंसर्स करें। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अब बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स क्या जाएगा आप लोगों के अकॉर्डिंग। क्वेश्चन कह रहा है कंक्रीट ब्लॉक्स की मिनिमम स्ट्रेंथ कितनी नजर आती है। The minimum strength of concrete block should be 30, 40, 50, 60। Answers करो जल्दी से, क्या आंसर्स होना चाहिए इस क्वेश्चन का आप लोगों के अकॉर्डिंग। तो देखो अगर हम कंक्रीट ब्लॉक्स की बात करते हैं, यस बहुत अच्छे, तो 40 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर आप लोगों को क्या नजर आती है, कंक्रीट ब्लॉक्स की स्ट्रेंथ नजर आती है। राइट आंसर किसके साथ जाएगा बताओ, बी ऑप्शन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, 15 क्वेश्चन आंसर करो। The main function of alumina in brick earth is, brick earth में एलुमिना का मेन फंक्शन क्या होता है? तो अनुभव जी, करण जी, अनंत आर्यन जी, विजय लक्ष्मी जी, डेविड जी, सभी लोग एकदम शानदार रिस्पॉन्स के साथ बहुत अच्छे। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा?
एलुमिना का मेन फंक्शन क्या होता है आपकी ब्रिक अर्थ में? क्या आंसर्स होना चाहिए बताओ। Very good, to impart plasticity. Plasticity को इम्पार्ट करने का मेन जो फंक्शन है हमारा वो एलुमिना का ही है। और एलुमिना ब्रिक में क्या नजर आता है आपका? मेन कॉन्स्टिट्यूएंट नजर आता है आपका एलुमिना। आगे चलते हैं हम सोलहवें क्वेश्चन के साथ, आंसर्स करो। Advantage of a clamp compared to a kiln for burning brick is that. Clamp के कंपैरिजन में या क्लैम का क्या एडवांटेज है क्लीन के रिस्पेक्ट में जब हम ब्रिक्स को गर्म करते हैं, ब्रिक्स को बर्निंग करते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर्स करें भाई सभी लोग। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए, सभी लोग रिस्पॉन्स करें, आंसर्स क्या होना चाहिए बताओ भाई। सभी लोग आंसर्स करें, सभी स्टूडेंट्स वीडियो को शेयर जरूर करें, बताएँगे इस क्वेश्चन का आंसर। क्या आंसर्स करोगे? क्लैम का क्या एडवांटेज होता है आप लोगों का? तो देखो आप लोगों को पता है अगर हम क्लैम के एडवांटेज की बात करें तो आप लोगों को पता है कि डेवलपिंग या हम लोग कहें रूरल एरियाज में जनरली ब्रिक को गर्म करने के लिए क्या करते हैं आप लोग, जनरली इस तरीके का होता है कि हम लोग रूरल एरियाज में आराम से गर्म कर सकते हैं। लेकिन एक बात है कि इसमें जो ब्रिक्स आप लोग नंबर ऑफ ब्रिक्स की बात करें तो हम लोग बहुत ही कम ब्रिक्स को क्या कर पाते हैं, बर्न कर पाते हैं। तो आंसर क्या जाएगा, it has less initial cost. Next question पे चलते हैं, आंसर्स को मार्क करो। पैलेट बोर्ड इज यूज, बताएँ पैलेट बोर्ड को हम लोग किस लिए यूज करते हैं? सभी लोग आंसर्स करें भाई, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। और देखो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि आप लोगों के लिए बुक तैयार है, बुक रेडी है। अगर आप लोग बुक के साथ जाना चाहते हैं भाई, एक एक चैप्टर को आप लोगों का बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा है। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में आप लोगों की डायग्राम के थ्रू आप लोगों का एक्सप्लेनेशन है। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, पढ़ना चाहते हो, तो आप 5000 प्लस क्वेश्चंस हैं उनको बहुत अच्छे से आप लोग लगा सकते हो। इस क्वेश्चन को आंसर करो, पैलेट बोर्ड इज यूज। सभी लोग आंसर्स करें, पैलेट बोर्ड को हम लोग यूज करते हैं किसके लिए यूज करते हैं? बहुत अच्छे, for table moulding of a brick. तो टेबल मोल्डिंग के लिए हम लोग क्या करते हैं, पैलेट बोर्ड को यूज करते हैं। आपको पता है ग्राउंड मोल्डिंग और टेबल मोल्डिंग। तो इसमें देख सकते हो, देखो टेबल मोल्डेड ब्रिक्स है, इसमें जनरली जो टेबल का साइज होता है वो टू बाई वन मीटर आप लोगों को नजर आता है। मोल्ड को यूज करते हैं, वाटर बोर्ड्स को यूज करते हैं, और यहाँ पे क्या यूज होता है, पैलेट बोर्ड्स यूज होता है। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। पग मिल इज यूज फॉर, बताएँ कि पग मिल आप लोगों का यूज होता है किसके लिए? क्ले के क्ले को प्रिपेयर करने के लिए यूज करते हो, क्ले को मोल्ड करने के लिए यूज करते हो, सुखाने के लिए या बर्न करने के लिए? आंसर्स क्या जाएगा?
सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए भाई। पग मिल को हम लोग किस लिए यूज करते हैं बताएं कि pug mill is use for. बहुत अच्छे, क्ले को प्रिपेयर करने के लिए, क्ले को प्रिपेयर करने के लिए हम लोग किसे यूज करते हैं? हम लोग पग मिल को यूज करते हैं। बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, सीमेंट का वो कॉन्स्टिट्यूएंट जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है सीमेंट में अनडिजायरेबल प्रॉपर्टीज के लिए, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं? आप लोगों को पता है कि हमारे सीमेंट में डिफरेंट डिफरेंट बोगीज कंपाउंड रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जिसमें tri calcium silicate, di calcium silicate, tri calcium aluminate, tetra calcium aluminoferrite हमें नजर आता है। जब डाई कैल्शियम सिलिकेट की बात करते हैं तो डाई कैल्शियम सिलिकेट हम कहते हैं अल्टीमेट स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ट्राई कैल्शियम सिलिकेट हमारा अर्ली स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब आपकी सीमेंट में अनडिजायरेबल प्रॉपर्टीज के लिए बताओ कि कौन सा रिस्पॉन्सिबल है कंपाउंड। अनडिजायरेबल प्रॉपर्टीज में आप लोगों का शामिल रहता है कि फ्लैश सेटिंग आप लोगों की शामिल रहती है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों की नजर में क्या होना चाहिए? बहुत अच्छे, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। और ये आपका फर्स्ट कंपाउंड है जो कि आपका पानी के साथ रिएक्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन आंसर्स करो। Le Chatelier device is use for determining the. Le Chatelier device आप लोगों के पास एक ऐसी डिवाइस है जिससे हम सीमेंट का क्या चीज कैलकुलेट करते हैं, बताएं। तो मुकेश गुप्ता जी, यावर जी, संजय चौधरी जी, करण जी, सभी लोग एकदम शानदार आंसर्स के साथ भाई, बहुत अच्छे। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताओ। Le Chatelier device is use for determining the, हम लोग क्या फाइंड आउट करते हैं ली चैटलियर डिवाइस से? आंसर्स क्या जाएगा इस क्वेश्चन का? देखो, अगर हम साउंडनेस की बात करते हैं तो साउंडनेस का मतलब आप लोगों का क्या होता है कि आप लोगों के इन्वायरमेंटल के इफेक्ट्स में या हम कहें वेदरिंग के इफेक्ट्स में हमारे सीमेंट का किस तरीके से रिएक्शन नजर आ रहा है, क्या सीमेंट साउंड नेचर का है या एक्सपेंड और डिसइंटीग्रेट हो जा रहा है, ये सारी प्रॉपर्टीज को हम लोग चेक करते हैं साउंडनेस से। और इसके लिए जो हमारे पास इंस्ट्रूमेंट है वो है हमारे पास ली चैटलियर डिवाइस। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। Fire resistance is highest in case of, अगर हम लोग कहें कि सबसे ज्यादा फायर के का रेजिस्टेंट प्रोवाइड करता है किस केस में, ऐसा आपको नजर आता है जो कि सबसे ज्यादा फायर को रजिस्ट करने के काम आ रही है, इसका मतलब है फायर प्रूफिंग की यहाँ पे बात हो रही है। तो रिस्पॉन्स करो कि आंसर्स क्या होना चाहिए आप लोगों का। Fire resistance is highest in case of, आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए? ब्रिक मैसनरी 21 का क्या आंसर आएगा बताओ आप लोग। वेरी गुड। तो देखो fire resistance is highest in case of brick masonry. Brick masonry आप लोगों की ब्रिक्स क्या करती हैं, सबसे ज्यादा फायर को रेजिस्ट करने का काम करती है। तो राइट आंसर क्या जाएगा बताओ, सी ऑप्शन। तो देखो अगर ब्रिक की कुछ प्रॉपर्टीज की अगर हम बात करें जो कि इंपॉर्टेंट भी आप लोगों की कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ब्रिक्स में अगर हम चलें तो brick will not burn, buckle और मेल्ट। नेक्स्ट अगर हम कहें तो brick will not rot and allow termites, ठीक है, brick wall will not rust and corrode, right. आप लोगों की फेड भी नहीं होनी चाहिए, जैसे सनलाइट की प्रेजेंस में, अल्ट्रावायलेट रेज की प्रेजेंस में आपकी ब्रिक्स आपकी फेड भी नहीं होनी चाहिए, राइट। तो ये सारी इसकी ब्रिक की क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर्स करो। The wall provided to increase the capacity of a wall to resist lateral thrust is known as. इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। लेटरल थ्रस्ट को रजिस्ट करने के लिए हमारे पास कौन सी ऐसी वॉल होती है जिसे हम लोग लेटरल थ्रस्ट को रजिस्ट करने के लिए यूज करते हैं? क्या आंसर्स होना चाहिए बताओ, सभी लोग आंसर्स करें। देखो आप लोगों की क्लास 7 बजे से चल रही है, 7 से 9 आप लोगों की क्लास रहेगी। तो भाई सभी लोग शेयर भी कर दें, काफी लोगों को देखो पता ही नहीं है कि क्लास चल भी रही है। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो कि हम लोग लेटरल थ्रस्ट को रजिस्ट करने के लिए कौन सी वॉल प्रोवाइड करते हैं? रिटेनिंग वॉल। अरे भाई देखो रिटेनिंग वॉल तो जनरली आप लोग देखते हो हिली एरियाज में क्या होता है कि मिट्टी को रिटेन करने के लिए आप देखते हो कि इधर साइड रिटेनिंग वॉल प्रोवाइड करी जाती है, और अगर हम अपर साइड में देखें तो अपर साइड में ब्रेस्ट वॉल प्रोवाइड कराई जाती है। अब जब आप लोगों से बोला है लेटरल थ्रस्ट को रजिस्ट करने के लिए, तो देखो अगर आपके पास कोई वॉल है और इसको क्या कर रहा है, कोई लेटरली सपोर्ट कर रहा है कुछ इस तरीके से, देखो जैसे कि इस तरीके से लेटरली सपोर्ट कर रहा है, तो इसे हम लोग क्या नाम देते हैं, ये हमारी बट्रेस वॉल कहलाती है। क्या कहलाती है? बट्रेस वॉल। तो आपका आंसर क्या जाएगा बताओ? ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। देखो आप लोगों को मैंने टेलीग्राम में इन्फॉर्म कर दिया था, देखो बाकी तो इन्फॉर्म करने के लिए टेलीग्राम में इन्फॉर्म कर दिया था, EAD ऐप में, EAD ONLINE CLASSES App में मैंने आपको अपडेट कर दिया था कि क्लास आज 7 से 9 रहेगी। तो देखो यही हमारे पास आपके पास इंफॉर्मेशन कन्वे करने के लिए हमारे पास यही मीडियम अवेलेबल है। Next question, which one is not the effect of the presence of iron oxide in water? इसमें से आप लोगों के पास ऐसा कौन सा नहीं है, मतलब जिससे आपका क्या बोला गया है, अगर हम पानी में आयरन ऑक्साइड को आप लोग एडअप कर रहे हैं तो आपको कौन सा इफेक्ट नहीं नजर आएगा, क्वेश्चन पूछ रहा है। तो बताओ कि रेड कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये नहीं नजर आएगा, कोरोसिवनेस इंक्रीज हो जाएगी, ये नहीं होगा, हार्डनेस इंक्रीज हो जाएगी, ये नहीं होगा, या टॉक्सिक इफेक्ट आपको नजर आएंगे, ये नहीं होगा। बताओ कौन सा नहीं होगा। तो यावर जी, आनंद जी, बबलू जी, खुशी जी, करण जी, विजय लक्ष्मी जी, सभी लोग एकदम शानदार रिस्पॉन्स के साथ भाई, बहुत अच्छे भाई, सभी लोग शेयर कर दो। देखो दूसरों का भला करोगे तो भगवान आपका भला खुद ही कर देंगे, लेकिन आप लोग ऐसा सोचते ही नहीं हो, आप खुद ही आ जा रहे हो क्लास में, ये भी एक बहुत बड़ी बात है। चलो भाई इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो जल्दी से, कौन सा इफेक्ट नहीं नजर आएगा? यस yes, देखो रेड कलर नजर आएगा, कोरोसिवनेस इंक्रीज कर जाएगी, हार्डनेस इंक्रीज कर जाएगी, लेकिन भाई आयरन ऑक्साइड कभी भी टॉक्सिक इफेक्ट के इफेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो आपका आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं हम लोग चौबीसवीं क्वेश्चन के साथ। आंसर्स को मार्क करो, देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। ब्रिक मैसनरी में क्वींस आप लोगों की क्या होती है? क्वींस आप लोगों का क्या होता है? कौन सा ऑप्शन आपकी नजर में करेक्ट है? ब्रिक्स को आप लोग इस तरीके से कट करते हो कि उसके कॉर्नर्स आपको ट्रायंगुलर्स नजर आते हैं। बी ऑप्शन को मार्क करोगे सी के साथ, या वॉल का जो कॉर्नर जंक्शन होता है जहां पे दो दीवारें आपकी मीट कर रही हैं, या हम कहें दो दीवारें मीट कर रही हैं और यहाँ पे आप लोगों का जो एक्सटर्नल एंगल नजर आ रहा है ये क्वीन कहलाता है। बताओ क्या क्वीन कहलाता है? सभी लोग रिस्पॉन्स करें। तो रंजन जी, खुशी जी, चंदू जी, डेविड जी, सभी लोग एकदम शानदार आंसर्स के साथ भाई, बहुत अच्छे, वेरी गुड। सभी लोग इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो, क्या आंसर्स आप लोगों की नजर में करेक्ट होगा? बताओ। देखो आप लोगों से बोला गया है ये एक वॉल आप लोगों की है, ये एक वॉल आप लोगों की इस तरीके से प्रेजेंट है, और जो आप लोगों को एक कॉर्नर जंक्शन नजर आ रहा है, ठीक है, जहां पे आप लोगों की दो वॉल मीट कर रही हैं, जहां पे कॉर्नर जंक्शन आपको नजर आ रहा है, या हम कहें एक्सटर्नल एंगल आपको नजर आ रहा है, एक्सटीरियर एंगल आप लोगों को नजर आ रहा है, तो इसे ही हम क्वींस कहते हैं। तो corner junction of walls, right answer D option के साथ। क्या बोलेंगे इसे हम लोग? D option correct answer. देखो आप लोग देख भी पा रहे हो ये सब क्या है आप लोगों का क्वींस है। क्या है ये आप लोगों के क्वींस। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। ये देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भाई, सभी लोग क्लास को भी शेयर करें।
टेलीग्राम ग्रुप का नाम क्या है मैम? देखो भाई डिस्क्रिप्शन में आपके पास टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, EAD CIVIL OFFICIALLY, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, वहीं पर देखो इन्फॉर्म किया जाता है। चलिए आंसर्स करो इस क्वेश्चन का जल्दी से, बताओ। Perpend is an imaging line of mortar joints in brick masonry which is. Perpend क्या होता है बताओ? हॉरिजॉन्टल लाइन को बोलते हो, वर्टिकल पासिंग लाइन जो कि सारे कोर्सेज से होकर जाती है, या वर्टिकल पासिंग लाइन जो आप लोगों की अल्टरनेट कोर्सेज से जाती है, या नन ऑफ द अबव को आप लोग यहाँ पे आंसर्स मार्क करोगे। The perpend is an imaging line of mortar joints in brick masonry which is. Answers करें भाई सभी लोग, करण जी, अनुभव जी, मुकेश गुप्ता जी, सभी लोग अच्छे आंसर्स के साथ भाई, बहुत अच्छे। इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होगा? Yes, vertical passing through the alternate courses, right answer C option के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से जो ये वर्टिकल लाइन आपको नजर आ रही है ना, और वो भी ये अल्टरनेट कोर्सेज में नजर आती है, एक छोड़कर एक नजर आती है, इसे ही परपेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? परपेंट कहते हैं। इस क्वेश्चन को आंसर करो। जैसे जैसे मॉइस्चर कंटेंट इंक्रीज करेगा तो बल्किंग ऑफ सैंड क्या करेगी? मतलब कि आपने सैंड पे पानी डालना स्टार्ट करा, तो स्टार्टिंग में तो आप लोग क्या करोगे, पानी डालते रहोगे, डालते रहोगे, डालते रहोगे, तो वॉल्यूम क्या करना स्टार्ट करेगा बताओ, क्या करेगा? आंसर्स करो। तो अंकित कुमार गोयल जी, नेपाल सिंह जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। भाई सभी लोग क्लास को भी शेयर करो जिससे कि सभी लोग क्लास से कनेक्ट हो जाएं। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? यस, तो हमारे पास क्या होता है, देखो आप लोगों को पता है कि ये वॉल्यूम है आप लोगों का, राइट, ये वॉल्यूम है और ये आप लोगों का वाटर कंटेंट है। आपको पता है कि कुछ ग्राफ आप लोगों को इस तरीके से नजर आता है, पहले वॉल्यूम आपका इंक्रीज करता है और उसके बाद डिक्रीज करने लगता है। वाटर कंटेंट अप्रोक्सीमेटली हम लोग मान के चलते हैं फोर टू फाइव परसेंट। तो आंसर क्या जाएगा? First increases to a certain maximum value and then decreases. Right answer C option के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The vehicle use in case of enamel paint is usually, अगर हम लोग इनेमल पेंट्स को यूज कर रहे हैं तो जनरली हम लोग यहाँ पर कौन से व्हीकल को यूज करते हैं? Linseed oil, water, varnish, none of the above. सभी लोग रिस्पॉन्स करें इस क्वेश्चन का, सभी लोग आंसर्स करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? भाई परसों नहीं हुए हैं आपके, अब देखो इतने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर ली तो लग रहे हैं परसों ही हुए हैं, परसों नहीं हुए हैं ये क्वेश्चंस। बताओ इनेमल पेंट में आपका कौन सा व्हीकल यूज होता है, क्वेश्चन आपसे ये पूछा है, तो आंसर्स क्या जाना चाहिए इस क्वेश्चन का, बताओ। वेरी गुड। तो हम लोग क्या कहते हैं, इनेमल पेंट में आप लोगों का क्या यूज होता है, कौन सा व्हीकल यूज होता है? वार्निश यूज होता है। सी ऑप्शन आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर। इस क्वेश्चन को आंसर करो। The bearing capacity of a waterlogged soil can be improved by, अब पानी से पूरी तरीके से वाटर से लॉक्ड हो चुकी है सॉइल, जितने भी वॉइड्स हैं उन सब में पानी आप लोगों का फिलअप हो चुका है, फुली वाटर लॉक्ड सॉइल। अब बताओ इसकी बेयरिंग कैपेसिटी को कैसे इंप्रूव करोगे? करें भाई सभी लोग रिस्पॉन्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स करें, आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर्स करके बताओ। लेकिन क्या आंसर्स होगा बताओ। बेयरिंग कैपेसिटी बोला गया है वो भी वाटर लॉक्ड सॉइल के लिए, तो वाटर लॉक्ड सॉइल को के लिए हम कैसे इंप्रूव करते हैं? यस, ड्रेनिंग दी सॉइल। हम लोग क्या करते हैं, सॉइल को ड्रेन कर देते हैं, कहने का मतलब पानी को यहाँ से ड्रेन आउट कर लेते हैं। ये हमारे लिए क्या है, इससे ऐसे हम लोग क्या कर सकते हैं, बेयरिंग कैपेसिटी को इंप्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। According to by laws what is the minimum plinth height of an ordinary building? उपनियम के अनुसार एक सामान्य इमारत की न्यूनतम प्लिंथ हाइट क्या होती है बताओ। 150 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर या 60 सेंटीमीटर। आंसर्स करो भाई। संजय चौधरी जी, रमनदीप जी, मुकेश गुप्ता जी, सभी लोग शानदार आंसर्स के साथ। भाई सभी लोग क्लास को भी शेयर करो और इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो जल्दी से। इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? आपके पास मिनिमम प्लिंथ हाइट क्या होती है जब हम एक ऑर्डिनरी बिल्डिंग की बात कर रहे हैं? क्या आंसर्स करोगे इस क्वेश्चन का? 30 सेंटीमीटर, बहुत अच्छे। What is the minimum plinth height of an ordinary building? तो 30 सेंटीमीटर बिल्कुल correct answer, option number B correct answer. इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। In trenching for foundation boring rod is use to. बताएँ कि बोनिंग रॉड से हम लोग क्या करते हैं। इसको हम लोग अपनी सीटिंग के लिए, सीटिंग में जो स्पेसिंग हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं इसके लिए ये जरूरी है। बी ऑप्शन को मार्क करोगे, या फाउंडेशन की कितनी डेप्थ में है उसके लेवल को चेक करने के लिए आप लोग बोनिंग रॉड को यूज करते हैं। बताओ आप लोगों के अकॉर्डिंग आंसर्स क्या जाएगा। सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाना चाहिए। Trenching for foundation boring rod is used to, very good, to check the level of the foundation depth. तो हम क्या करते हैं, फाउंडेशन डेप्थ का लेवल चेक करने के लिए हमारी बोनिंग रॉड यूज होती है। राइट आंसर सी ऑप्शन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को आंसर करो। एम देखो आपके पास मोमेंट है, टी आपके पास टॉर्क है, सर्कुलर शाफ्ट आपके पास है जिसका डायमीटर डी है, तो बताओ मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस की वैल्यू क्या होती है? The maximum shear stress is, करें भाई सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए। एम मोमेंट है, टी टॉर्क है, डी डायमीटर आपको नजर आ रहा है, तो यहाँ से मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस की वैल्यू आपकी नजर में क्या होनी चाहिए। 31 का ए, बहुत अच्छे, 16 upon pi D cube under root of M square plus T square आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। 32 को आंसर करो। क्यूएस आप लोगों के पास है maximum shear stress due to torque, G आपके पास है modulus of rigidity of material. बताएं स्ट्रेन एनर्जी कितनी स्टोर हुई है, स्ट्रेन एनर्जी आप लोगों की कितनी स्टोर्ड हुई है। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का क्या आंसर होना चाहिए, सभी लोग मार्क करके बताएं क्या आंसर जाएगा इस क्वेश्चन का। स्ट्रेन एनर्जी कितनी स्टोर हुई है, आप लोगों के अकॉर्डिंग कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होना चाहिए। बहुत अच्छे, Q square upon four G into volume, option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं 33, इस क्वेश्चन को आंसर करो। देखो आप लोगों से बोला गया है which of the following pairs are correctly related for rapid hardening cement. आप लोगों को पता है रैपिड हार्डनिंग सीमेंट में हम लोगों को जो स्ट्रेंथ नजर आती है वो बहुत ही रैपिडली नजर आती है और इसीलिए हम लोग इसे वहां पर यूज करते हैं जहां पे हमें स्ट्रेंथ जल्दी चाहिए, जैसे कि रोड्स में, मेंटेनेंस ऑफ रोड्स में हम लोग रैपिड हार्डनिंग सीमेंट को यूज करते हैं। अब बताओ कि फाइननेस 10% दिया है, फाइनल सेटिंग टाइम 10 घंटे दिया है, इनिशियल सेटिंग टाइम 30 मिनट्स दिया है, तो रैपिड हार्डनिंग सीमेंट के लिए यहाँ पर कौन सा पेयर आपका करेक्टली मैच है? आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए, कौन सा यहाँ पे पेयर आप लोगों का करेक्टली मैच्ड है? तो डेविड जी, रंजन जी, मुकेश गुप्ता जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए बताओ। 33 को आंसर करके बताओ। यस, तो आंसर क्या जा रहा है देखो आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर, क्योंकि आपको पता है कि फाइननेस कितना वेरी करता है आप लोगों का, फाइननेस 5% होता है। फाइनल सेटिंग टाइम की बात करें तो 10 घंटे सही है, इनिशियल सेटिंग टाइम 30 मिनट्स बिल्कुल सही है। क्विक सेटिंग सीमेंट की अगर हम कहें तो उसमें भी स्ट्रेंथ हम लोगों को क्विकली नजर आती है और आपका इनिशियल सेटिंग टाइम फिर क्विक सेटिंग सीमेंट के लिए 5 मिनट रहता है और अगर हम फाइनल सेटिंग टाइम की बात करें तो 30 मिनट रहता है, राइट, क्विक सेटिंग सीमेंट के लिए। अब इस क्वेश्चन को आंसर करो, आप लोगों की नजर में कौन सा रिस्पॉन्स करेक्ट है। लकड़ी में गांठें निम्नलिखित होती हैं, नोट्स इन टिम्बर आर।
इस क्वेश्चन को आंसर्स करो भाई, ये क्वेश्चन देखो आप लोगों को अच्छे से विजिबल होगा, आंसर्स मार्क करो कि नोट्स इन टिम्बर आर, लकड़ी में गांठें निम्नलिखित होती हैं, रेशों के कुचलने के कारण खराबी होती है, defects caused by crushing fibres, या बी ऑप्शन को मार्क करोगे या सी के साथ, या कटी हुई शाखाओं के चिन्ह, sign of branches cut off. इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए जब आपसे नोट्स पूछा जाए? नोट्स इन टिम्बर आर, करो भाई आंसर्स करो सभी लोग, और देखो सभी लोग क्लास को भी शेयर करो। मुझे तो समझ नहीं आ रहा आप लोग अब शाम को भी नहीं पढ़ते, सुबह 9 से 11 क्लास हुई थी तो भी आप लोगों का कोई मन नहीं, और शाम को क्लास हो रही है तो भी आप लोग क्लास में आना पसंद नहीं कर रहे हो, ऐसा क्यों? अभी तो देखो नंबर ऑफ वैकेंसीज भी आप लोगों के सामने अच्छी खासी है। आंसर्स करके बताओ, notes in timber are, timber में आप लोगों को जो नोट्स नजर आता है इसे आप लोग क्या बोलते हो? इस क्वेश्चन को आंसर्स करो सभी लोग। तो yes, sign of branches cut off आप लोगों का आंसर जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो। एक सैंड डिपॉजिट आप लोगों के पास है, इसमें पोरोसिटी आप लोगों के पास क्या है, वन बाई थ्री है। क्या है पोरोसिटी की वैल्यू? वन बाई थ्री है। स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी है देखो 2.5 है। तो यहाँ से क्रिटिकल हाइड्रोलिक ग्रेडियंट की वैल्यू क्या होगी? देखो क्वेश्चंस आप लोगों के जो हैं ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर पेपर्स पे के क्वेश्चंस हैं, इसीलिए आप लोगों को कुछ इस तरीके से विजिबल हो रहे हैं। आप देखो थोड़ा सा ढंग से देखोगे तो सब कुछ दिखेगा आप लोगों को। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर करो। अगर क्वेश्चन आएगा तो आप लोगों को ऑटोमेटिक दिख जाएगा, क्वेश्चन नहीं आएगा तो फिर आप लोगों को नहीं दिखेगा। करो भैया आंसर करो। पोरोसिटी देखो वन बाई थ्री है, स्पेसिफिक ग्रेविटी आपके पास 2.5 है, तो यहाँ से क्रिटिकल हाइड्रोलिक ग्रेडियंट की वैल्यू क्या आएगी? The critical hydraulic gradient to cause sand boiling in the stratum will be. तो यहाँ से क्रिटिकल हाइड्रोलिक ग्रेडियंट की वैल्यू क्या आएगी? तो करण जी, विजय लक्ष्मी जी, संजय चौधरी जी, रमनदीप जी, सभी लोग बहुत अच्छे रिस्पॉन्स के साथ भाई, वेरी गुड। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए? अब फॉर्मूला लिखकर कमेंट सेक्शन में अगर आप फॉर्मूला दे दोगे तो आप मुझसे कहना चाह रहे हो कि मैं सॉल्व करके बताऊं आपको। भाई आंसर करो इसका, खुद से सॉल्व करो और आंसर बताओ कि आंसर क्या आ रहा है इसका आंसर। की देखो अगर हम कहें आईसी, आईसी आप लोगों के पास क्या होता है? आईसी इज इक्वल टू आपके पास होता है G minus one upon one plus E आप लोगों के पास होता है, G minus one upon one plus E होता है। अब देखो यहाँ पे इस तरीके से पता है आपको स्पेसिफिक ग्रेविटी आपको पता है कि 2.5 है, 2.5 माइनस वन हो जाएगा। और ई की बात करें तो ई इज इक्वल टू हमारे पास क्या n upon one minus N है, और E is equal to N upon one minus N का मतलब क्या है, one upon three, one minus one upon three. तो हमारे पास क्या हो जाएगा देखो वन अपॉन थ्री अपॉन हो जाएगा three minus one upon three मतलब टू बाई थ्री। तो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा और वन प्लस मेरे पास क्या आएगा देखो पॉइंट फाइव आएगा। तो टू पॉइंट फाइव माइनस वन क्या है one point five, one point five upon one point five कितना है बताओ, 1.25 आ रहा, बताओ क्या आंसर जा रहा भाई, कर लो इसको क्वेश्चन को सॉल्व। क्या आप जो कह रहे हो वो सही है या यहाँ पे जो आ रहा है वो सही है? पता ही नहीं है आप लोगों को, करना ही नहीं है। पेपर में भी ऐसे ही देखते रहना और फॉर्मूला सोचना कि वहाँ पे फॉर्मूला कहाँ लिखें कहाँ लिखें, क्योंकि ऑनलाइन पेपर है, ठीक है। तो आंसर क्या जाएगा बताओ, सी ऑप्शन जाएगा। तो राइट आंसर आप लोगों का सी ऑप्शन। यहाँ पे आपके 35 क्वेश्चन समाप्त होते हैं। अब नेक्स्ट 45 क्वेश्चन है। अब ये बताओ कि 35 क्वेश्चंस में कितने क्वेश्चंस आप लोगों ने करेक्ट करे? 35 में से आप लोगों के अप्रोक्सीमेटली 32 33 मार्क्स आने चाहिए थे। दो तीन ही क्वेश्चंस गलत होने चाहिए थे, इससे ज्यादा गुंजाइश नहीं है। आज आप लोग बताओ यहाँ पे दो तीन क्वेश्चंस गलत हो रहे और यही पेपर में अगर क्वेश्चन पेपर आपको नजर आएगा तो पेपर में इसमें आपके पाँच छह क्वेश्चन गलत होंगे। तो आपको पता है कि पेपर में ज्यादा गलती होती है, तो आपने फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेके चलना है। अगर यहाँ तीन क्वेश्चन गलत हो रहे हैं तो पेपर में छह क्वेश्चन गलत होंगे। ट्वेंटी आ रहे आउट ऑफ थर्टी फाइव। अब बताओ आप लोगों के काफी कम मार्क्स आ रहे हैं भाई। अच्छे से देखो, अच्छे से क्वेश्चंस को देखो, जहां पे एक बार आप क्वेश्चंस देख ले रहे हो तो उसके बाद फिर गलती नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट बार अगर वो क्वेश्चन दिखा तो सही होना चाहिए। इस क्वेश्चन को आंसर करो। चलो फर्स्ट क्वेश्चन आ गया आपके पास। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट एक घंटे में, नेक्स्ट फिफ्टी मिनट्स में अगर हम कहें तो हम लोगों ने 45 क्वेश्चंस करने। चलो आंसर्स करो अब जल्दी से। Gauge cement mortar consist of, अगर हम गेज सीमेंट मोर्टार की बात करें तो बताओ कि गेज सीमेंट मोर्टार में आपको क्या-क्या नजर आता है। सीमेंट एंड सैंड नजर आती है, सीमेंट सुर्खी एंड सैंड नजर आती है, cement lime and sand, cement cinder and sand. बताओ तो डिफरेंट डिफरेंट मोर्टार्स आपके पास होते हैं। हमारे पास सीमेंट मोर्टार है, हमारे पास लाइम मोर्टार है। जनरली तीन तरीके के मोर्टार्स ही हम लोग स्टोन मेसनरी में यूज करते हैं, जिसमें हमारा सीमेंट मोर्टार रहता है, जिसमें हमारा लाइम मोर्टार रहता है, एंड थर्ड वन हमारे पास रहता है गेज सीमेंट मोर्टार। तो बताओ इसमें क्या-क्या नजर आता है। करे भाई सभी लोग आंसर्स करो भाई जल्दी से। अब तो देखो डेली की टाइमिंग में क्लास होने लग गई, आठ बजने वाले हैं। देखो काफी लोग ऐसे भी होंगे भाई जो आठ बजे आ जाएंगे क्लास में, मुझे उम्मीद है पूरी, क्योंकि डेली आठ ही बजे क्लास होती है। आज तो एक घंटा पहले क्लास स्टार्ट हो गई। करो इस क्वेश्चन का आंसर्स करें भाई सभी लोग, आप लोगों की, आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा। और सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करें और इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। सी आंसर्स करें, बहुत अच्छे। सीमेंट, लाइम एंड सैंड, इन तीनों को मिला के आपके पास क्या नजर आता है? गेज मोर्टार नजर आता है। Option number C correct answer. Next question answers करो। Rotary kiln use in manufacturing cement rotates at a speed of.
जब हम सीमेंट की बात करते हैं, आपको पता है कि सीमेंट की भट्टी की अगर हम बात करें तो रोटरी क्लीन होता है। ये भी एक क्वेश्चन एग्जामिनर पूछता है आप लोगों से कि कौन से सीमेंट, सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग में हमारे पास किसमें हम लोग इस सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, तो आंसर आप लोगों का जाएगा रोटरी क्लीन। तो क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि क्या स्पीड नजर आती है जब हम इस रोटरी क्लीन की बात करते हैं सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग में। तो अंकित कुमार गोयल जी, रंजन जी, खुशी जी, करण जी, अनुभव कौशल जी, डेविड जी, सभी लोग एकदम शानदार रिस्पॉन्स के साथ भाई बहुत अच्छे। सभी लोग क्लास को शेयर भी जरूर करें और इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स भी करें। बताओ रोटरी क्लीन का आंसर क्या जाएगा, सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग में क्या स्पीड नजर आती है? क्या बात है भाई, वेरी गुड। एक आरपीएम से लेकर तीन आरपीएम, राइट आंसर ए ऑप्शन के साथ, बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The unit of measurement in per quintal for, अगर हम क्विंटल में मेजर करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर ऐसी कौन सी चीज है जिसे हम क्विंटल पे मेजर करते हैं? Collapsible gate with rails, rolling shutters, expanded metal wire netting या आरसीसी वर्क्स में जो हम रेनफोर्समेंट को यूज करते हैं इसकी यूनिट क्विंटल होती है। करो भाई आंसर करो। खुशी जी, मीशा राजपूत जी, विजय लक्ष्मी जी, नेपाल सिंह जी, सभी लोग एकदम शानदार आंसर्स के साथ भाई बहुत अच्छे आंसर्स मार्क करो इस क्वेश्चन का। देखो अगर हम लोग किसकी बात करते हैं, स्टील की बात करते हैं, तो स्टील की दो यूनिट नजर आती है, एक है क्विंटल और दूसरी क्या है बताओ आप लोगों के पास, एक तो है क्विंटल और दूसरी है केजी। केजी में भी करते हैं, क्विंटल में भी करते हैं, लेकिन अगर क्विंटल बोला है, अगर आपसे स्टील की में पूछा जाए कि किसमें मेजर करते हैं, तो हमेशा फर्स्ट प्रायोरिटी का आंसर क्विंटल ही होता है। फर्स्ट प्रायोरिटी का आंसर क्विंटल ही होता है। तो यहाँ पे आंसर क्या जाएगा बताओ, आरसीसी वर्क में रेनफोर्समेंट आप लोग कर रहे हैं तो इसकी यूनिट ही आपको क्विंटल नजर आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर्स करो इस क्वेश्चन को, क्या आंसर होना चाहिए। फ्लोर एरिया रेशियो मीन्स, अगर हम फ्लोर एरिया रेशियो को फाइंड आउट कर रहे हैं तो हमारे पास फ्लोर एरिया रेशियो किस किस का रेशियो नजर आता है। सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन का आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए। आप तो भाई देखो आठ बज चुके हैं, अब आठ बजे तो आप लोग क्लास को शायद शेयर कर ही दोगे, क्योंकि देखो आठ बजे तो आपकी डेली की टाइमिंग होती है, लग एक हफ्ते से नहीं हो रही आपकी क्लास आठ बजे। करें आंसर्स करो सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होगा।
Floor area ratio means, देखो अगर हम फ्लोर एरिया की बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं, total plinth area. Floor area actual में क्या होता है, देखो total plinth area. Plinth area क्या होता है आप लोगों का, टोटल कवर्ड एरिया। जितना आपकी बिल्डिंग में कवर, कवर, कवर्ड एरिया नजर आता है वो प्लिंथ एरिया कहलाता है। अब आपको पता है कि इसमें जो हमारे वॉल्स हैं इनका एरिया को अगर हम डिडक्ट कर देते हैं तो हमारे पास फ्लोर एरिया आता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा बताओ, total floor area of all the floors upon the area of plot. Right answer C option के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, DPC is measured in, DPC को हम लोग मेजर करते हैं किसमें, आंसर्स करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए बताओ। आंसर्स करो कि डीपीसी को हम लोग किसमें मेजर करते हैं। यस, yes, आपको पता है कि मीटर स्क्वायर में हम लोग मेजर करते हैं, तो राइट आंसर आपका क्या जाएगा बताओ, एरिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर करो। The most reliable estimate is, सबसे भरोसेमंद एस्टिमेट कौन सा है जिसमें आप लोगों को एक्यूरेसी अच्छी खासी नजर आती है। क्या ये प्लिंथ एरिया है, डिटेल्ड है, प्रिलिमिनरी है, या क्यूब रेट एस्टिमेट को आंसर करोगे? क्या आंसर होना चाहिए बताओ। The most reliable estimate is, सबसे भरोसेमंद एस्टिमेट। ये क्वेश्चंस आपके अगर पेपर में आएँगे ना तब आप लोग सोचना कि ये 1947 के क्वेश्चन थे, आएँगे पेपर में जरूर। इस क्वेश्चन को करो आंसर, आप लोगों के अकॉर्डिंग आंसर क्या जाएगा। डिटेल्ड एस्टिमेट, बहुत अच्छे, सबसे भरोसे वाला एस्टिमेट कौन सा है, detail estimate. Right answer B option के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर्स को मार्क करो। स्ट्रेट लाइन मेथड पे annual depreciation of the property is, अगर स्ट्रेट लाइन मेथड से मुझे डेप्रिसिएशन फाइंड आउट करना है तो मेरे पास कौन सा फॉर्मूला है बताओ डेप्रिसिएशन को फाइंड आउट करने का। मीशा राजपूत जी, रमनदीप जी, अनुभव जी, यावर जी, सभी लोग एकदम शानदार आंसर्स के साथ, बहुत अच्छे। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो जल्दी से। आप लोगों के अकॉर्डिंग स्ट्रेट लाइन मेथड के अकॉर्डिंग अगर हम कहें तो हमारे पास प्रॉपर्टी का डेप्रिसिएशन किसके इक्वल होता है? The annual depreciation of the property is, देखो आप लोगों को पता है कि क्या होता है हमारे पास, C minus S upon N हमारे पास होता है। सी आप लोगों का क्या है, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है। एस आप लोगों का क्या है, स्क्रैप वैल्यू है। S scrap value, C cost of project and number of years. तो इसका मतलब आपका आंसर क्या जाएगा बताओ, original cost minus scrap value upon life in year. ये आप लोगों का क्या है, ये हमारा डेप्रिसिएशन की वैल्यू है। तो D is equal to C minus S upon N. C क्या है, cost of the project, S क्या है, स्क्रैप वैल्यू, एन क्या है, number of years. Answer C option के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आठवें क्वेश्चन के साथ आंसर्स को मार्क करो। The wood work should be measured to nearest. अगर हम वुड वर्क कर रहे हैं, लकड़ी का काम कर रहे हैं, और इसमें आप लोगों से बोला है कि नियरेस्ट कितनी आप लोग यहाँ पे डिग्री ऑफ एक्यूरेसी की बात करी गई है, तो बताओ क्या नियरेस्ट वैल्यू आपको नजर आती है। तो ईशान जी, यावर जी, संजय चौधरी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। भाई सभी लोग क्लास को भी शेयर कर दो और वीडियो को लाइक भी कर दो आप लोग। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए बताओ। अब भाई सभी लोग क्लास को शेयर भी करो। आप लोग देखो, अब तो आठ बजे की टाइमिंग होगी, डेली की टाइमिंग में आप लोगों की अब क्लास हो रही है। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या जाएगा बताएँ, सभी लोग आंसर्स करो इस क्वेश्चन का, क्या आंसर होना चाहिए आप लोगों के according. Wood work should be measured to nearest, क्या कितने नियरेस्ट तक आप लोग इसे फाइंड आउट करते हैं? Yes, zero point double zero two M M, right answer B option के साथ। क्योंकि देखो अगर हम लोग इसमें बात करें कैसे ये कहा गया है कि जो आपकी लास्ट डिजिट है ना वो टू के मल्टीपल होनी चाहिए, इतनी आपको डिग्री ऑफ एक्यूरेसी नजर आती है वुडन वर्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, बताओ आई रेट ऑफ इंटरेस्ट है, एन आपके पास नंबर ऑफ ईयर्स है, आपके पास coefficient of annual sinking fund है आईसी, तो बताओ आईसीआई पे आपको क्या रिलेशन नजर आता है? मैम क्लास कंटिन्यू होना चाहिए। देखो क्लास कंटिन्यू हो रहा था, देखो आपको पता है कि इस वीक तो पूरी मैराथन थी, अब जब आपकी रीजनिंग की मैराथन है, जीएस की मैराथन है, तो उसमें सिविल की कैसे क्लास लगेगी, आपको रीजनिंग नहीं पढ़नी है, ठीक है। और ऐसे ही आप लोगों की सर के साथ ही आप लोगों की तीन चार दिन छः छः घंटे की क्लास हुई थी, तो फिर दो दो सिविल की क्लास कैसे लगेगी? और या तो आप लोग इतने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आप इतने ज़्यादा होते कि आप लोगों की दो दो क्लास भी लगा दें तो आप लोग आराम से प्रेजेंट रहते, वैसे ही आप क्लास में आ नहीं रहे हो। इस क्वेश्चन को आंसर करो, आंसर क्या जाना चाहिए?
सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा इस क्वेश्चन का। I C is equal to, बहुत अच्छे, I upon one plus I का whole and minus one, option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं हम लोग दसवें क्वेश्चन के साथ। ये देखो भाई बहुत अच्छा question. By calcining and smelting iron ores, a crude and impure form of iron obtained is known as. जब हम calcining and smelting iron ores की बात करते हैं तो यहाँ से क्रूड और इम्प्योर फॉर्म जो हमें आयरन की नजर आ रही है इसे हम लोग क्या बोलते हैं? क्या ये कास्ट आयरन है, रोट आयरन है, स्टील है या पिग आयरन है? करें भाई सभी लोग आंसर्स करो, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए इस क्वेश्चन का बताओ। Calcining and smelting iron ores में इम्प्योर फॉर्म जो हमें आयरन की नजर आती है, इस इम्प्योर फॉर्म को हम लोग क्या नाम देते हैं? Impure form of iron is known as cast iron. Cast iron answer mark कर लें। कास्ट आयरन में कार्बन की परसेंटेज आपको ज्यादा नजर आती है। रोट आयरन में बात करें तो रोट आयरन आप लोगों की प्योरेस्ट फॉर्म है। तो यहाँ पे आंसर्स क्या जाना चाहिए बताओ। By calcining and smelting iron ores a crude and impure form of iron obtained is known as pig iron. क्या जाएगा आप लोगों का बताओ? पिग आयरन आप लोगों का जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर्स को मार्क करो सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे आंसर्स करें सभी लोग। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए? देखो आपको जीटीएस बेंचमार्क दे रखा है, आराम से सोचो, आराम से इसको मैच करो और आंसर्स करो। जीटीएस बेंचमार्क आपको दे रखा है, परमानेंट बेंचमार्क आप लोगों को दे रखा है, आर्बिट्रेरी बेंचमार्क आप लोगों को दे रखा है, टेम्पररी बेंचमार्क आप लोगों को दे रखा है। लिस्ट टू में देखो आपको बोला है a survey team at the end of day work, survey of India के द्वारा ये बेंचमार्क एस्टैब्लिश किया है, स्टेट पीडब्ल्यूडी के द्वारा ये बेंचमार्क एस्टैब्लिश किया है, a survey team in the beginning of the project. बताओ क्या रिस्पॉन्स होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग? सभी लोग आंसर्स करें भाई, आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या जाना चाहिए। ग्यारहवें का बी आंसर कर रहे हो आप लोग, ए का थर्ड, जीटीएस बेंचमार्क में आप लोग आंसर्स कर रहे हो, स्टेट पीडब्ल्यूडी, परमानेंट बेंचमार्क में आप लोग आंसर कर रहे हो, the survey of India, temporary benchmark. बताओ भाई देखो, सोचो और समझो और आंसर करो। भाई विजय लक्ष्मी जी डी आंसर्स कर रही हैं, एफ जे उत्तराखंड जी डी आंसर कर रहे हैं। चलो ये पहले ये जो डी आंसर्स कर रहे हैं पहले ये देखते हैं टू थ्री फोर वन ठीक है या नहीं है। देखो जीटीएस बेंचमार्क बोला गया सर्वे ऑफ इंडिया, बिल्कुल सही बात है। परमानेंट बेंचमार्क बोला गया स्टेट पीडब्ल्यूडी, बिल्कुल सही बात है। अब देखो आर्बिट्रेरी बेंचमार्क हम लोग कब करेंगे, मैंने आपको बताया है कि जब भी आप प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, बिगनिंग ऑफ द प्रोजेक्ट में आप क्या करोगे, अपने मन से कोई भी बेंचमार्क को मानोगे, तो इसे हमारा क्या है, ये फोर है। उसके बाद देखो टेम्परेरी बेंचमार्क का मतलब क्या है कि जब सर्वे टीम क्या कर दी है अपना एंड ऑफ द वर्क, जैसे कि पूरे दिन में आपने काम करा, अब ऐसा तो नहीं कि रात में भी आप काम करोगे, भाई दूसरे दिन आओगे अब आप, ठीक है, अंधेरे में तो नहीं करोगे ना वैसे भी काम, तो आप लोग क्या चले गए, घर चले गए, उसके बाद दूसरे दिन आप आए तो आपको कहाँ से काम स्टार्ट करना है, वहां पे जो बेंचमार्क होगा वो टेम्परेरी बेंचमार्क कहलाता है। तो इसका मतलब जो इस अप्रोप्रिएट आंसर जा रहा है वो जा रहा है ऑप्शन नंबर डी, और इसे गलत मत करना। जीटीएस बेंचमार्क कौन एस्टैब्लिश करता है, परमानेंट कौन, आर्बिट्रेरी, टेम्परेरी, सारे आपको पता होने चाहिए। और देखो तुक्के मत लगाओ, देखो तुक्के आप लोगों के गलत ही होते हैं, ये तो आप लोगों को कब से पता है, लेकिन फिर भी आप तुक्के ही मारते हो। चलो बारहवें क्वेश्चन के साथ चलते हैं, आंसर्स करो। अब आपके पास पेरिनियल रिवर से आप कैनाल को बना रहे हैं। Canal taken off from the ice fed perennial rivers are known. और जब हम आइस फेड पेरिनियल रिवर से कैनाल को बना रहे हैं, इस कैनाल को हम क्या नाम देते हैं? करें भाई सभी लोग आंसर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए इस क्वेश्चन का, बताओ। सभी लोग आंसर्स करें इस क्वेश्चन का आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए। सभी लोग भाई एकदम शानदार आंसर्स करें आप लोग, बहुत अच्छे, इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो बस। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए बताओ। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो भाई सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए इस क्वेश्चन का, जल्दी से मार्क करो। Canal taken off from the ice fed perennial rivers are known. Perennial rivers की में आप लोग जिस कैनाल को बनाते हैं इसको हम क्या नाम देते हैं? पेरिनियल कैनाल्स दोगे या परमानेंट कैनाल्स बताओ। यस, पेरिनियल कैनाल्स आप लोग दोगे। राइट आंसर्स आप लोगों का सी ऑप्शन के साथ। Next question, Lens weighted creep theory assumes, बताओ लेंस वेटेड क्रीप थ्योरी क्या एज्यूम करती है? आपका आंसर क्या होना चाहिए, क्या आंसर्स होना चाहिए बताओ। अंकित कुमार गोयल जी, रंजन जी, एफजे उत्तराखंड जी, मुकेश गुप्ता जी, सभी लोग शानदार आंसर्स के साथ, बहुत अच्छे। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा बताओ। लेंस वेटेड क्रीप थ्योरी में हमें क्या नजर आता है? देखो अगर हम सिंपल लेंस थ्योरी की बात करते हैं तो हॉरिजॉन्टल क्रीप और वर्टिकल क्रीप दोनों को हम लोग इक्वल लेके चलते हैं। और जब हम लेंस वेटेड क्रीप थ्योरी की बात करते हैं तो बताओ लेंस वेटेड क्रीप थ्योरी ने आप लोगों के लिए क्या चीज एज्यूम करके रखी है, क्या आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग होना चाहिए लेंस वेटेड क्रीप थ्योरी का? भाई इक्वल जो वेटेज है हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल क्रीप्स का, ये आप लोगों का किसने दिया है? ये तो आप लोगों की कौन सी थ्योरी ने दिया है? ब्लिंक्स थ्योरी ने। अब यहाँ पे आपकी मॉडिफाइड थ्योरी है लेंस वेटेड क्रीप थ्योरी, इन्होंने क्या कहा था बताओ। बहुत अच्छे भाई, एफजे उत्तराखंड जी का बिल्कुल करेक्ट आंसर जा रहा है। इन्होंने कहा triple weightage of vertical creep and one weightage of horizontal creep. Right answer D option के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन को आंसर करो। Administrative head of public work department who is directly responsible to government. Public work department में सबसे हेड पोजीशन में आपको कौन नजर आते हैं जिनका डायरेक्टली गवर्नमेंट से क्या होता है, डायरेक्टली गवर्नमेंट से कनेक्शन होता है? तो इसका आंसर आप लोगों की नजर में क्या जाना चाहिए? तो रंजन जी, चारू गुप्ता जी, यावर जी, सभी लोग शानदार आंसर के साथ, बहुत अच्छे। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो भाई जल्दी से, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा। तो पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में आपको हेड कौन नजर आते हैं जो कि डायरेक्टली गवर्नमेंट के साथ रिस्पॉन्सिबल होते हैं, who is directly responsible to government, सरकार के साथ डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होते हैं। चीफ इंजीनियर, बहुत अच्छे, ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। आप लोगों को पता है कि चीफ इंजीनियर क्या है, डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल हैं गवर्नमेंट के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर करो। प्लांट की ग्रोथ के लिए आपके पास सबसे यूजफुल मॉइस्चर कौन सा होता है? आंसर्स करें भाई सभी लोग, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों की नजर में क्या होना चाहिए। तो खुशी जी, ईशान शर्मा जी, रंजन जी, डेविड जी, चारू गुप्ता जी, अनुभव कौशल जी, विजय लक्ष्मी जी, अंकित जी, सभी लोग एकदम शानदार आंसर के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर करो। 15 क्वेश्चन का आंसर आप लोगों की नजर में क्या होना चाहिए, क्या आंसर्स मार्क करोगे इस क्वेश्चन का? Useful soil moisture for plant growth is, plant की ग्रोथ के लिए कौन सा मॉइस्चर आप लोगों का यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल है?
Very good. Capillary water आप लोगों के प्लांट की ग्रोथ के लिए सबसे मॉइस्चर आपका ऐसा है जो कि प्लांट की ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो आंसर क्या जाएगा? Capillary water. नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सोलहवें क्वेश्चन के साथ आंसर को मार्क करो। Thickness of plastering is usually, अगर हम प्लास्टर कर रहे हैं तो प्लास्टरिंग के लिए हम लोग क्या थिकनेस रखते हैं? Thickness of plastering is usually चालीस, छह, बारह, पच्चीस, क्या आंसर होना चाहिए बताओ कि प्लास्टरिंग की थिकनेस के लिए यूजुअली हम लोग क्या थिकनेस रखते हैं? Thickness of plastering is usually, क्या आंसर्स करोगे बताओ इस क्वेश्चन का? सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए, मार्क करें भाई सभी लोग, क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का। तो आपको पता है कि प्लास्टरिंग के लिए क्या थिकनेस होती है, कौन सी थिकनेस रिस्पॉन्सिबल होती है बताओ? यस, बारह एम एम की थिकनेस रिस्पॉन्सिबल होती है। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का correct answer. Next question, which one of the following method estimates best the area of an irregular and curved boundary? आपके पास इरेगुलर फिगर है, इरेगुलर बाउंड्री या हम कह सकते हैं कर्व्ड बाउंड्री आपके पास है, तो यहाँ पर हमारे पास कौन सी ऐसी मेथड है एस्टिमेट की जिससे हम लोग यूज करते हैं? आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए इस क्वेश्चन का बताएँ। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए? तो देखो आप लोगों को पता है कि trapezoidal, Simpson, average ordinate method, mid ordinate method, सारी मेथड आप लोगों की किसके लिए होती है? बेसिकली हम लोग अर्थ वर्क में वॉल्यूम को फाइंड आउट करने के लिए इन्हें यूज करते हैं। और जब आपसे इरेगुलर एंड कर्व्ड बाउंड्री के लिए बोला जाए तो आंसर क्या जाएगा? तो आंसर क्या जाएगा बताओ? सिम्पसन मेथड आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा, option number B correct answer. Next question पे चलते हैं, आंसर करो। Using straight line method, annual depreciation D is equals to. अगर हम लोग स्ट्रेट लाइन मेथड से डेप्रिसिएशन की वैल्यू को फाइंड आउट कर रहे हैं तो बताओ यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला आपको सही लग रहा है? अब देखो ऑप्शन चेंज हो गया आप लोगों के, क्वेश्चंस अगर सेम भी आपने पढ़ा है तो ऑप्शन सब डिफरेंट है। बताओ life in year minus scrap value upon original cost, B को आंसर करोगे scrap value minus life in year upon original cost, या original cost minus life in year upon scrap value, या डी ऑप्शन आप लोगों का अप्रोप्रिएट आंसर होगा।
करें भाई आंसर करो, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए इस क्वेश्चन का। Using straight line method annual depreciation is equals to, annual depreciation की वैल्यू क्या होती है? सभी लोग आंसर्स करें भाई एनुअल डेप्रिसिएशन के लिए। बहुत अच्छे। Original cost minus scrap value upon life in year, option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर। तो आप लोगों को पता है अगर हम डेप्रिसिएशन की बात कर रहे हैं तो हमारे पास क्या होता है, C minus S upon N. तो सी आपके पास क्या होता है, देखो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट जिसे ओरिजिनल कॉस्ट हम कह रहे हैं, एस हमारे पास स्क्रैप वैल्यू, एन हमारे पास क्या है, life, life in years. Next question answer करें। The value of the property at the end of its useful life without being dismantled is known as. आपके प्रॉपर्टी की वो वैल्यू जिसे आप बिना तोड़े फोड़े उसकी आप एक यूजफुल लाइफ के बाद आपकी जो प्रॉपर्टी की वैल्यू है वो क्या कहलाती है, विदाउट बीइंग डिसमेंटल्ड। तो रंजन जी, डेविड जी, खुशी जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ भाई, वेरी गुड। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए, आंसर्स करो। देखो विद बीइंग डिसमेंटल्ड की बात करें तो हम लोग क्या कहते हैं, डिसमेंटल्ड के बाद आपको कौन सी वैल्यू नजर आती है, स्क्रैप वैल्यू। और जब विदाउट बीइंग डिसमेंटल्ड बोला गया है तो फिर आंसर किसके साथ जाएगा, सैल्वेज वैल्यू के साथ। बहुत अच्छे। तो हम कहते हैं विदाउट बीइंग डिसमेंटल्ड में आंसर क्या जाएगा आप लोगों का, salvage value. Next question, pick up the, pick up the item of work not included in the plinth area estimate. अगर हम प्लिंथ एरिया को एस्टिमेट कर रहे हैं तो यहाँ पर हमारे पास कौन सा ऐसा वर्क है जो कि इंक्लूडेड नहीं रहता है प्लिंथ एरिया के लिए। तो वॉल थिकनेस आंसर करोगे, रूम एरिया, वरांदा एरिया या कर्टयार्ड एरिया। कर्टयार्ड एरिया वो एरिया होता है आप लोगों का आँगन का एरिया होता है। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। प्लिंथ एरिया एस्टिमेट में हम लोग कौन सी वर्क को इंक्लूड नहीं करते हैं, क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है। आप लोगों के अकॉर्डिंग आंसर क्या जाएगा। तो अनुभव कौशल जी, खुशी जी, ईशान शर्मा जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। भाई सभी लोग क्लास को भी आप लोग शेयर करो भाई। देखो आप लोग इतने कम प्रेजेंट हो, अब आपकी क्या डेली क्लास लेनी, अब आपकी वीक में एक दिन क्लास रखेंगे बस। यस, कर्टयार्ड एरिया, तो देखो आँगन के एरिया को हम लोग क्या नहीं करते, इंक्लूड नहीं करते। राइट आंसर डी ऑप्शन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ऐसा कार्य, a work costing rupees twenty thousand, एक ऐसा कार्य जिसमें ट्वेंटी थाउजेंड आपको कॉस्ट नजर आ रही है, यहाँ पर आप लोग कौन सा वर्क कहते हो इसे, पिटी, माइनर, मेजर या माइनर प्रोजेक्ट कहते हो? बताओ भाई, इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए।
थोड़ा इतना सा मैम न्यूमेरिकल भी लाया करो। देखो न्यूमेरिकल मैं लाती, लेकिन आपके DFCCIL के पेपर में टाइम है कम और न्यूमेरिकल तो वैसे ही आप लोगों ने अटेम्प्ट नहीं करने, समय है कम, क्वेश्चंस हैं ज़्यादा, तो क्या करोगे बताओ आप? तो आप थ्योरी को ही अटेंड करोगे और थ्योरी को ही अटेम्प्ट करोगे, उसमें बस गलतियां ना हो आप लोगों की। इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने क्वेश्चन ही क्वेश्चंस में आप लोगों की थ्योरी ज़्यादा ऐड करी है, इनफैक्ट थ्योरी ही ऐड करी है। अब आंसर्स करो कि अगर आपके पास ऐसा कार्य जिसमें कि कॉस्ट आपकी क्या है, लेस देन आपकी कितनी है, बीस हजार, तो क-, क्या आंसर होना चाहिए इस क्वेश्चन का? तो a work costing rupees twenty thousand is termed as petty work, right answer A option के साथ। अब आपको पता है बीस हजार से एक लाख के बीच में होती है तो माइनर, ग्रेटर देन एक लाख होती है तो मेजर वर्क आप लोगों का कहा जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, आंसर करो। The damp proof course DPC of uniform thickness in a building having walls of different width is measured in. इस क्वेश्चन को आंसर्स करो भाई, आंसर्स क्या जाना चाहिए भाई? देखो क्लास तो डेली तब होगी जब आप क्लास में उसी स्ट्रेंथ से प्रेजेंट होगे। अब आप देखो आप लोग 18-20 स्टूडेंट प्रेजेंट हो, जहां क्लास में 50 60 70 80 स्टूडेंट प्रेजेंट रहते थे, आज वहां पे आप लोग कितने प्रेजेंट हो बताओ? 20-25 प्रेजेंट हो। तो बताओ फिर आप लोगों की डेली क्लास लेके क्या करें बताओ? डीपीसी का आंसर क्या जाएगा आप लोगों के अकॉर्डिंग? सभी स्टूडेंट्स आंसर्स करें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? यस, मीटर स्क्वायर आप लोगों का आंसर जाएगा डीपीसी, ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर। आपको पता है डीपीसी इसको हम लोग कहाँ पे प्रोवाइड नहीं करते, it's not provided in door opening. Next question answer करो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बताओ। Most accurate method of estimation is based on, अगर हम लोग कहें एस्टिमेट हम लोग कर रहे हैं, यहाँ से सबसे एक्यूरेट मेथड हमारी क्या निकल के आती है? बिल्डिंग कॉस्ट इंडेक्स एस्टिमेट निकल के आता है सबसे बेस्ट, प्लिंथ एरिया एस्टिमेट सबसे बेस्ट है, डिटेल सबसे बेस्ट है, क्यूब रेट एस्टिमेट सबसे बेस्ट है। तो यहाँ पे मोस्ट एक्यूरेट मेथड आपकी एस्टिमेशन की क्या नजर आती है, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या रिस्पॉन्स होना चाहिए, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा बताओ, एस्टिमेशन का आंसर बताओ। सभी लोग आंसर्स करें, इस क्वेश्चन का आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या जाएगा। तो देखो आप लोगों को पता है कि सबसे पहले हम लोगों को कौन सा एस्टिमेट नजर आता है, जिसे हम प्रिलिमिनरी एस्टिमेट कहते हैं। और प्रिलिमिनरी एस्टिमेट में हम लोग कहते हैं कि हम लोग रफ कॉस्ट को एस्टिमेट कर लेते हैं। सपोज आप रेजिडेंशियल बिल्डिंग बना रहे हैं और सपोज उसी एरिया में किसी दूसरी रेजिडेंशियल बिल्डिंग को देखकर आपने अपना भी अनुमान लगा लिया कि आपकी जो आपका कंस्ट्रक्शन वर्क है उसमें इतनी कॉस्ट आने वाली है, समझ पा रहे हैं? तो हम लोग इसे प्रिलिमिनरी एस्टिमेट कहते हैं। अब जब मोस्ट एक्यूरेट मेथड की बात करेंगे एस्टिमेशन की, तो सबसे बेस्ट मेथड कौन सी है? डिटेल एस्टिमेट है। डिटेल एस्टिमेट में हम लोग क्या करते हैं, ड्राइंग को बहुत अच्छे से आप लोग देखते हैं, स्पेसिफिकेशंस को बहुत अच्छे से देखते हैं, तो ये सबसे बेस्ट मेथड आपको नजर आती है।
24 को आंसर करो भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा? Estimate for electrical wiring is prepared on the basis of. जब हम लोग इलेक्ट्रिकल की वायरिंग करते हैं, जब हम इलेक्ट्रिकल की वायरिंग करते हैं, इसको हम एस्टिमेट कर रहे हैं, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? Estimate for electrical wiring is prepared on the basis of. तो जब हम लोग इलेक्ट्रिकल की वायरिंग करते हैं और यहाँ से हम लोग अगर एस्टिमेट को फाइंड आउट करें तो इसे हम लोग किस बेसिस में हम लोग फाइंड आउट करते हैं? आंसर्स करो भाई सभी लोग, इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा आप लोगों के अकॉर्डिंग? सभी लोग आंसर्स मार्क करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग आंसर क्या जाएगा। वेरी गुड। तो देखो इलेक्ट्रिकल वायरिंग को हम लोग किस बेसिस पे प्रिपेयर करते हैं? Electric wiring is prepared on the basis of number of points. जिस तरीके से आप लोगों के नंबर ऑफ पॉइंट्स प्रेजेंट होते हैं उसके अकॉर्डिंग हम लोग इलेक्ट्रिकल वायरिंग करते हैं। राइट आंसर डी ऑप्शन के साथ। 25वें को आंसर करो। Which of the following tax generally not applicable to residential building is? अगर हम घरों में बिल्डिंग्स की बात करें, रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स की बात करें, तो यहाँ पर कौन सा टैक्स आप लोगों का जनरली एप्लीकेबल नहीं होता है? क्वेश्चन आपसे ये पूछा है। करो भाई आंसर्स करें सभी लोग इस क्वेश्चन का, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाना चाहिए बताएँ। रेजिडेंशियल बिल्डिंग में आप लोगों का कौन सा टैक्स नहीं लगता? क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा क्या आंसर आप लोगों के अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो ईशान शर्मा जी, खुशी जी, रंजन जी, डेविड जी, विजय लक्ष्मी जी, अनुभव कौशल जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स कर रहे हैं, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का आंसर करके बताओ। तो हम लोग क्या कहते हैं कि कौन सा टैक्स जनरली एप्लीकेबल नहीं होता है आप लोगों का, किसके लिए? रेजिडेंशियल बिल्डिंग के लिए। तो आंसर क्या जाएगा? Sales tax, option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आंसर करो। The value of demolished material is known as. अगर हम डिमोलाइज मटेरियल की क्या कहें, इसकी वैल्यू की बात कर रहे हैं कि डिमोलाइज मटेरियल की वैल्यू आप लोगों की क्या कहलाती है, तो बताओ क्या कहलाती है? क्या इसे हम स्क्रैप वैल्यू कहते हैं? क्या हम इसे सैल्वेज वैल्यू कहते हैं? क्या हम इसे रिजल्टेंट वैल्यू कहते हैं? क्या हम इसे मटेरियल वैल्यू कहते हैं? The value of demolished material is known as. तो डिमोलाइज मटेरियल में जो वैल्यू हमारे पास निकल के आती है इसको हम लोग क्या कहते हैं? बताओ भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? The value of demolished material is, इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा आप लोगों के अकॉर्डिंग?
यस yes, इसे हम लोग क्या कहते हैं? स्क्रैप वैल्यू कहते हैं। तो ध्यान रखेंगे, अगर हम डिमोलाइज्ड मटेरियल की वैल्यू की बात करते हैं तो डिमोलाइज्ड मटेरियल की जो वैल्यू कहलाती है वो हमारी स्क्रैप वैल्यू कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, 27 के साथ आंसर करो। In the analysis of rates, rates के एनालिसिस में कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा जो प्रॉफिट लिया जाता है, the profit for the contractor is generally taken as. तो in the analysis of rates, rate analysis में जब हम कॉन्ट्रैक्टर के प्रॉफिट को लेते हैं जनरली हम लोग कितना परसेंट लेते हैं? 20%, 15%, 10% या 5% को आंसर करोगे आप लोग। In the analysis of rates the profit for the contractor is generally taken as. तो कॉन्ट्रैक्टर का प्रॉफिट आप लोग कितना परसेंट लेते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा? आंसर्स करो भाई सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए बताएँ। बहुत अच्छे। तो हम लोग क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्टर का कितना प्रॉफिट लेते हैं हम लोग? 10% लेते हैं। 10% हमारे कॉन्ट्रैक्टर का प्रॉफिट होता है। If material is not supplied by the department, अगर डिपार्टमेंट के द्वारा मटेरियल सप्लाई नहीं करा गया है तो कॉन्ट्रैक्टर को हम लोग कितना प्रॉफिट देते हैं? 10% का प्रॉफिट देते हैं। और इसी तरीके से अगर मटेरियल आप लोगों का डिपार्टमेंट के द्वारा सप्लाई किया है तो कॉन्ट्रैक्टर के प्रॉफिट को क्या कर देते हैं? कम कर देते हैं, 7% प्रॉफिट कर देते हैं। 28 क्वेश्चन को आंसर करो भाई, 28 आंसर करके बताएँ। एक एस्टिमेट क्या है बताओ। थंब रूल से हम लोग स्ट्रक्चर की कॉस्ट फाइंड आउट कर रहे हैं, रेंडमली गेस कर रहे हो आप लोग, या कंस्ट्रक्शन से पहले आप एक प्रोबेबल कॉस्ट को फाइंड आउट कर रहे हो, या एक्चुअल कॉस्ट कहलाती है आप लोगों की। क्या आंसर होना चाहिए इस क्वेश्चन को? सभी लोग आंसर्स करो। देखो आज तो देखो वैसे भी सैटरडे है, कल संडे है आप लोगों का, तो कल तो वैसे भी आप लोगों का रेस्टिंग डे है, तो आज तो भाई सभी लोग क्लास को शेयर कर दो आप लोग। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? आज क्लास का नोटिफिकेशन नहीं आया इसलिए आंसर्स करो। चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा भाई? चारू गुप्ता जी, सरिका जी, खुशी जी, एफजे उत्तराखंड जी, डेविड जी, मुकेश जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स कर रहे हैं भाई। क्लास में आप लोग जितने भी प्रेजेंट हो आंसर सभी के बेस्ट आ रहे हैं। इस क्वेश्चन का आंसर करो। तो हम क्या कहते हैं, एक एस्टिमेट क्या है बताओ? यस, एक प्रोबेबल कॉस्ट अराइव हो रही है कंस्ट्रक्शन से पहले, एक प्रोबेबल कॉस्ट को आप लोग अराइव कर रहे हैं before the construction. Right answer C option. Next question को आंसर करो। Of the total estimated cost of building, हम लोग लोग पूरी बिल्डिंग का को एस्टिमेट कर रहे हैं, तो हम लोग इलेक्ट्रिफिकेशन का कितना कॉस्ट यहाँ पे लेके चलते हैं। The cost of electrification usually accounts for 1%, 5%, 8% या 20% को आंसर करोगे इस क्वेश्चन में। Of the total estimated cost of a building, the cost of electrification usually accounts for. तो इलेक्ट्रिफिकेशन की क्या कॉस्ट आती है, आंसर्स क्या होना चाहिए?
सभी लोग आंसर्स करो भाई, आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा। सभी लोग बहुत अच्छे रिस्पॉन्स के साथ, वेरी गुड। बताएं इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए। तो हम क्या कहते हैं बताओ, अगर आप टोटल कॉस्ट फाइंड आउट कर रहे हैं बिल्डिंग की, तो इलेक्ट्रिफिकेशन की कॉस्ट कितनी होती है? आठ परसेंट होती है। राइट आंसर सी ऑप्शन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, थर्टीथ क्वेश्चन आंसर करो। The explosive for blasting is usually express in terms of. तो अगर हम एक्सप्लोजिव की बात करें, वो भी ब्लास्टिंग में, आप लोग इसे किस टर्म में यूज करते हो? इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए? तो सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स कर रहे हैं, वेरी गुड। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा बताओ। जैसे डायनामाइट है आप लोगों का, ये सब ब्लास्टिंग, ब्लास्टिंग के लिए आप लोग यूज करते हैं इन एक्सप्लोजिव को, तो आप लोगों के अकॉर्डिंग आंसर क्या होना चाहिए? The explosive for blasting is usually express as, yes, kilograms answer जाएगा। सी ऑप्शन आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The salt concentration in irrigation water should not exceed. सिंचाई पानी में लवण सांद्रता नहीं बढ़नी चाहिए। हम इरिगेशन में क्या कर रहे हैं, इरिगेशन वाटर को हम लोग ऑब्वियसली सप्लाई कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि इससे ज़्यादा सॉल्ट नहीं होने चाहिए। क्यों चाह रहे हैं हम ऐसा? क्योंकि हमें पता है कि अगर सॉल्ट प्रेजेंट होंगे तो आपकी जो लैंड है वो बंजर भूमि में कन्वर्ट हो जाएगी, बंजर लैंड पे कन्वर्ट हो जाएगी। और जब ये बंजर लैंड पे कन्वर्ट हो जाएगी तो इसके लिए एक लिमिट है कि भाई इससे ज़्यादा एग्जिट नहीं करनी चाहिए। अदरवाइज देखो इससे ज़्यादा एग्जिट करते हैं तो फिर हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे कि हम सॉल्ट को रिमूव कर सकते हैं और अपने लैंड को कल्टिवेशन के लिए, खेती के लिए फिट कर सकते हैं। तो आंसर क्या जाएगा बताओ? दो हज़ार पीपीएम। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखो, silicosis is caused by which of the following. Silicosis आप लोगों की किसकी वजह से आप लोगों को ये डिजीज नजर आती है? ऑक्सीजन की वजह से, वेस्ट वाटर की वजह से, सीमेंट फैक्ट्रीज में बहुत ज़्यादा डस्ट होता है, dust from the cement factories की वजह से सिलिकोसिस नजर आती है, या नन ऑफ दी अबव को आंसर मार्क करोगे। तो खुशी जी, सरिका जी, एफ जे उत्तराखंड जी, डेविड जी, मुकेश गुप्ता जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ भी आप लोग वेरी गुड। सभी स्टूडेंट्स अपने प्रेजेंस को जरूर मार्क करें और इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। The silicosis is caused by which of the following? क्या आंसर होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग? सिलिकोसिस में आंसर क्या जाएगा?
यस, तो देखो सिलिकोसिस में आप लोग बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। सीमेंट फैक्ट्रीज में डस्ट की वजह से आप लोगों को सिलिकोसिस नजर आती है, dust from the cement factories. Option number C correct answer. Next question, the initial setting time of cement as specified in the Indian standard is. भारतीय मानकों में निर्दिष्ट सीमेंट के ठोस होने के लिए प्रारंभिक समय है। सीमेंट के लिए इनिशियल सेटिंग टाइम क्या है इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग बताओ। ग्रेटर देन 30 मिनट है, लेस देन 30 मिनट है, ग्रेटर देन 600 मिनट है या लेस देन 600 मिनट है। क्या आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग होना चाहिए? सभी लोग आंसर्स करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर जाएगा बताओ। सीमेंट में इनिशियल सेटिंग टाइम की अगर हम बात करें, initial setting time of cement as specified in the Indian standard is, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? 33। बहुत अच्छे, ग्रेटर देन 30 मिनट। तो आंसर क्या जाएगा बताओ 33वें क्वेश्चन का? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो। साउंडनेस टेस्ट में ली चैटलियर एपरेटस को हम लोग यूज कर रहे हैं। जो पॉइंटर्स हैं आप लोगों के, जो इंडिकेटर्स हैं, इससे ज्यादा डिस्टेंस उनके बीच में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इससे ज्यादा अगर एक्सपेंशन होता है तो फिर इस सीमेंट को हम यूज नहीं करेंगे। बताओ कितना? मैम आपके फेवरेट स्टूडेंट। चलो इस क्वेश्चन को आंसर करो। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? ली चैटलियर एपरेटस में पॉइंटर्स की डिस्टेंस पूछी गई है, तो बताओ क्या आंसर होगा? 5 से 10 एम एम। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलो। Final setting of OPC fill in the blank should not greater than. OPC का अंतिम जमाव काल इससे अधिक नहीं होना चाहिए। Final setting time of OPC fill in the blank should not greater than. तो फाइनल सेटिंग टाइम अगर हम ओपीसी की बात करें तो इससे ज्यादा अधिक नहीं होना चाहिए। किससे अधिक नहीं होना चाहिए बताओ? 10 घंटे से अधिक नहीं होना चाहिए, 8 घंटे से अधिक नहीं होना चाहिए, 6 घंटे से अधिक नहीं होना चाहिए, या नन ऑफ द अबव को आंसर्स मार्क करोगे आप लोग? आंसर्स करो भाई सभी लोग। Final setting time of OPC में आप लोगों का आंसर क्या जाएगा? तो आप लोगों को पता है कि ओपीसी का टाइम अगर हम कहें तो 10 घंटे से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर करो। The velocity distribution in turbulent flow is a function of the distance y measured from the boundary surface and the friction velocity mu follows a. तो बताओ कि टर्बुलेंट फ्लो में आप लोगों को क्या नजर आता है? टर्बुलेंट फ्लो में अगर हम वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम बात करते हैं तो वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन आप लोगों का कौन से लॉ को फॉलो करता है, मतलब प्रोफाइल आप लोगों को कैसी नजर आती है? पैराबोलिक नजर आती है, हाइपरबोलिक नजर आती है, लॉगरिथमिक नजर आती है, या लीनियर लॉ को आंसर मार्क करोगे? तो देखो आप लोगों को पता है कि अगर हम लेमिनार की बात करते हैं तो लेमिनार में वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन आपको कैसा नजर आता है? पैराबोलिक नजर आता है। और जब हम टर्बुलेंट फ्लो में बात करते हैं तो हम लोगों को कैसा नजर आता है? लॉगरिथमिक लॉ नजर आता है। राइट आंसर सी ऑप्शन के साथ। आगे चलते हैं हम लोग 37 के साथ। आंसर करो। The standard BOD 5 at 20 degree centigrade when compared to BOD ultimate is. इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग? करे भैया आंसर करो। क्या आंसर करोगे? BOD 5 at 20 degree centigrade when compared to BOD ultimate. BOD 5 आपका किसके इक्वल होता है? BOD 5 is equals to क्या नजर आता है बताओ? Yes, BOD 5 is equals to 68% of the BOD ultimate. Right answer B option, option के साथ। BOD 10 अगर आप लोगों से बोला जाए तो 90% of the BOD ultimate आपको नजर आता है। ध्यान रखेंगे, अगर आपसे BOD 10 बोला जाए कि BOD 10 आपको क्या नजर आता है तो हम कहते हैं 98% ऑफ दी आपका BOD ultimate आपको नजर आता है। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Uniform flow in an open channel exist when, इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा बताओ। ठीक है, 90 टू 99% आप लोगों को BOD ultimate नजर आता है, BOD 10। Next question, uniform flow in an open channel exist when the flow is steady and the channel is, बताओ। यूनिफॉर्म फ्लो ओपन चैनल में तब एग्जिस्ट करता है जब फ्लो आपका स्टेडी है और चैनल बताओ कैसा है, प्रिज्मेटिक चैनल है या आपका नॉन प्रिज्मेटिक चैनल है, एंड डेप्थ ऑफ फ्लो आपकी कांस्टेंट रहती है अलॉन्ग दी चैनल, या प्रिज्मेटिक चैनल होता है और जो हमारी फ्लो की डेप्थ होती है वो कांस्टेंट रहती है अलॉन्ग दी चैनल, या फ्रिक्शनलेस को आंसर मार्क करोगे। आंसर्स करो भाई सभी लोग, इस क्वेश्चन का आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए बताओ। Uniform flow in an open channel exists when the flow is steady and the channel is, yes, channel कैसा नजर आता है? देखो प्रिज्मेटिक नजर आता है और जो आपकी डेप्थ ऑफ फ्लो है वो आपकी कांस्टेंट नजर आती है along the channel. Next question, the type of transition curve that is generally provided on hill roads is, जब हम हिली रोड्स की बात करते हैं तो यहाँ पे हम लोग कौन से ट्रांजिशन कर्व को प्रोवाइड करते हैं? The type of transition curve that is generally provided on hill road is, circular को प्रोवाइड करते हो, क्यूबिक पैराबोला को प्रोवाइड करते हो, लैमनी शेड को यहाँ पे प्रोवाइड करते हो या स्पाइरल। क्या आंसर्स करोगे बताओ? ट्रांजिशन कर्व जिसे हम लोग हिल रोड्स में प्रोवाइड करते हैं, provided on hill road is, करो भाई सभी लोग आंसर करो। देखो आप लोगों की संख्या को देखकर ऐसा लग रहा है मुझे कि आप लोग क्लास में ना जाने पता नहीं क्यों नहीं आप इंटरेस्टेड हो। इस क्वेश्चन को रिस्पॉन्स करो भाई, क्या आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग होना चाहिए। मैम इस क्लास को डाउट सेशन में रख दीजिए। अच्छा जी, अब देखो आप जिस तरीके से आप क्लास में प्रेजेंट हो रहे हो इसे देखते हुए तो मुझे ऐसा ही लगता है कि अब ये क्लास आप लोगों की एक ऑप्शनल की तरह चलेगी। देखो रेगुलर बेसिस में चलती थी और इस क्लास में अगर ये क्लास आप लोगों को डेली नहीं देखने को मिलेगी तो इसके लिए पूरे जिम्मेदार आप खुद ही हो। अब देखो कुछ आ रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, कुछ तो आ ही रहे हैं क्लास में, लेकिन आप खुद सोचो कि क्लास में बहुत नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत ही कम हो चुके हैं। इस क्वेश्चन को आंसर करो, the type of transition curve that is provided on hill roads is, yes spiral आपका आंसर जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फोर्टीथ क्वेश्चन आंसर करो। The maximum limit of super elevation on broad gauge track in India is, इस क्वेश्चन का आंसर क्या जाएगा बताओ। सुपर एलिवेशन की वैल्यू आपको क्या नजर आती है जब ब्रॉड गेज ट्रैक की बात की जा रही है? तो छिहत्तर दशमलव दो एम एम नजर आती है, तिरासी दशमलव दो एम एम नजर आती है, एक सौ एक दशमलव छह या एक सौ पैंसठ दशमलव एक आपको नजर आती है। करो आंसर करो इस क्वेश्चन का। आप लोगों के अकॉर्डिंग आंसर क्या जाना चाहिए? पढ़ने वाले तो मैम आप पेड कोर्स में चले गए, अच्छा, और आप कैसे हो, आप नहीं पढ़ने वाले हो? बताओ, अपने कोई अगर ना पढ़ने वाले आप बता दोगे तो दूसरा बंदा तो आपको नहीं पढ़ने वाला ही बोलेगा भाई। भाई 76.2 मत मार्क करो, मत मार्क करो, मत मार्क करो। 76.2 आपकी कैन डेफिशिएंसी होती है भाई, 7.6 सेंटीमीटर। मैं देखना चाहती हूँ कौन मार्क करता है इसे सही। सी आंसर करे 101.8, बहुत बढ़िया, 101.8 आंसर जाएगा इस क्वेश्चन का। भाई सोच लो, समझ लो और तभी आंसर करो इस क्वेश्चन का। ए आंसर आप लोगों को कहीं ना कहीं गलत की ओर ले जा रहा है, क्योंकि 7.6 सेंटीमीटर तो काइंड डेफिशिएंसी होती है। क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है भाई, ईशान शर्मा जी का भाई फाइनली सही आंसर आ गया हिंट देते ही, बहुत अच्छे। एक सौ पैंसठ दशमलव एक एम एम, सोलह दशमलव पांच सेंटीमीटर आप लोगों का ब्रॉड गेज ट्रैक की मैक्सिमम सुपर एलिवेशन की वैल्यू होती है। अब देखो चलो 40 क्वेश्चंस आप लोगों के कवर हो गए। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देखो आप लोगों के सामने, यूकेपीएससी ए 2021 का बैच सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए भाई 15 सितंबर को ये बैच आप लोगों का लॉन्च हो चुका है। सबसे खासियत वाली बात यह है देखो कि इसमें 100 मार्क्स की आपकी अंग्रेजी आ रही है और इस बैच में अंग्रेजी आप लोगों को पढ़ा रहे हैं अनुज सर। इसी तरीके से जी के जी एस 100 मार्क्स की आप लोगों की आ रही है, जिसमें आप लोगों को उमेश सर पढ़ा रहे हैं। और आपको पता है कि हिंदी के लिए देखो हिंदी आप लोगों को पढ़ा रहे हैं सोनवीर सर। और civil engineering part first part second में आप लोगों के जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाएँगे तो वो आप लोगों के आप लोगों को पता ही है कि प्रदीप सर और मैं आप लोगों को कवर कराएँगे, जिसमें कि आप लोगों को इसमें थ्योरी कराई जा रही है। पहले तो थ्योरी कराई जा रही है और एक्सपेक्टेड डेट अगर हम इसकी कहें यूकेपीएससी एई बैच की या एक्सपेक्टेड सॉरी एग्जाम डेट की अगर हम बात करें तो आपकी एग्जाम डेट जाएगी नवंबर या दिसंबर, मैक्सिमम चांस है दिसंबर के, क्योंकि जनवरी फरवरी तो नहीं जा सकती है, ठीक है। फरवरी में तो वैसे ही आपकी आचार संहिता लग रही है, तो मैक्सिमम जो इसकी डेट ऑफ एग्जामिनेशन रहेगी वो आपकी दिसंबर रह सकती है। तो देखो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो, पढ़ना चाहते हो यूकेपीएससी एई बैच में, तो ये बैच आप लोगों के लिए अभी 50% ऑफ में है और अवेलेबल है ओनली 2000 में। तो ये बैच आपका 50% में ऑफर में है, जिसमें आप लोगों की हिंदी, जीके, जीएस और अंग्रेजी के साथ साथ टेक्निकल सब कुछ आप लोगों को इसमें पढ़ाया जा रहा है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं सॉरी नेक्स्ट अगर हम कोर्स की बात करें तो देखो जेई फाउंडेशन बैच, अगर सिर्फ आप लोग जेई की तैयारी कर रहे हो और टेक्निकल को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो, इसमें कोई भी नॉन आपका नॉन टेक्निकल पार्ट नहीं शामिल है, ठीक है। तो अगर आप लोग पढ़ना चाहते हो, सिर्फ सिविल को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो, और मैं ये कहना चाहूंगी कि सिविल को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो और इसका अगर हम एग्जामिनेशन लेवल की या इसमें पढ़ाने की तरीके की अगर बात करें तो आप लोगों का जिस तरीके से एसएससी जेई का लेवल रहता है वहां तक आप लोगों को सारा कुछ इसमें कवर कराया जाएगा जेई फाउंडेशन बैच में। नेक्स्ट देखो अगर बात करें ड्राफ्टमैन एंड सर्वेयर, आप लोगों को पता है कि ड्राफ्टमैन एंड सर्वेयर की वैकेंसी अप्रोक्सीमेटली 8 साल बाद आई है। अब ऐसी एई की वैकेंसी उत्तराखंड में 6 साल बाद आई है और सेम इसी तरीके से अगर हम बात करें जेई की वैकेंसी जो अभी आने वाली है, साढ़े सात सौ आठ सौ वैकेंसीज हैं, वो भी आप लोगों की मैक्सिमम 6-7 साल बाद आ रही हैं। तो ये वैकेंसी अभी क्यों आ रही है सबको पता है, इलेक्शन है, इलेक्शन के टाइम में वैकेंसी आना स्वाभाविक है, लेकिन सिलेक्शन लेना स्वाभाविक नहीं है। सिलेक्शन तभी होगा जब इसमें इतनी ही अच्छे ढंग से मेहनत की जाएगी। तो इसी को ध्यान में रखते हुए देखो ड्राफ्टमैन के लिए बिल्कुल नया बैच स्टार्ट है। एंड इसके बाद अगर हम बात करें लक्ष्य बैच, लक्ष्य बैच देखो सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए बिल्कुल लाइव क्लासरूम प्रोग्राम है, इसमें फुल डिटेल कंसेप्ट क्लास है आप लोगों की, वीकली डाउट सेशन है, one course for all exams. ध्यान रखिए इसमें एसएससी जेई का कोर्स अपलोडेड है, पीपीएससी जेई का कोर्स अपलोडेड है, साथ ही साथ 4 क्लासेस आप लोगों की डेली लाइव चल रही हैं। 4 क्लासेस में आपकी इसमें अभी हाल ही में अगर हम बात करें तो आपकी सॉइल मैकेनिक्स चल रही है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन इसमें चल रहा है, सोम इसमें चल रहा है, बिल्डिंग मटेरियल इसमें चल रहा है आप लोगों का। तो देखो और इसमें एस्टिमेटिंग एंड कॉस्टिंग और आपका इरिगेशन इंजीनियरिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो मतलब इसमें 4 क्लासेस रन कर रही है, तो लक्ष्य बैच में लाइव में ही अगर हम बात करें तो 3 से 4 महीने में इसमें पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो आप लोगों की क्लास ओवर होती है। होप सो आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा। अब देखो एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को ज़रूर प्रोवाइड करना चाहूँगी। देखो आप लोगों की सिविल इंजीनियरिंग की बुक आप लोगों के लिए अवेलेबल है। मैंने बुक का रिव्यू भी आप लोगों के लिए डाला है, जिससे कि काफ़ी स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि मैम सैम्पल दिखाओ या।
डिस्काउंट तो मिल ही रहा है। देखो डिस्काउंट में कहाँ मना किया, देखो सभी में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ऑफ है आप लोगों का, ठीक है। जेई का कब आ रहा है? जेई का देखो नोटिफिकेशन तो आप लोगों का बहुत जल्द आने वाला है। इसी तरीके से आप लोगों का कोर्स भी स्टार्ट हो जाएगा। और ध्यान रखें देखो यूकेपीएससी एई और जेई दोनों आप लोगों के लिए ऑफलाइन बैच भी आप लोगों के लिए स्टार्ट हो रहे हैं देहरादून में ही। तो देखो अगर आप लोग ऑफलाइन के लिए इंटरेस्टेड हो तो भी आप लोग Helpline number पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर ऑफलाइन में इंटरेस्टेड नहीं हो, आप लोग यहाँ नहीं आ सकते हैं, काफ़ी दूर रहते हो, तो भाई ऑनलाइन मीडियम आप लोगों के लिए सबसे अच्छा है। तो ध्यान रखें यूकेपीएससी एई जेई दोनों बैच आप लोगों के लिए ऑफलाइन भी स्टार्ट हो रहे हैं और ऑनलाइन भी आप लोगों के लिए स्टार्ट। यूकेपीएससी एई का तो हो ही चुका है, जेई जैसी वैकेंसी आएगी वैसी आप लोगों का स्टार्ट हो जाएगा। अब देखो बात आती है बुक की, तो देखो काफी लोग पूछ रहे थे कि मैम सैंपल बताओ, सैंपल बताओ। तो देखो मैंने सैंपल में आप लोगों को पूरे अच्छे से रिव्यू मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाई है, आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देखें। अगर आपको पसंद आए, लगे कि बुक से पढ़ना हमारे लिए बेनिफिशियल रह सकता है, हमारे लिए फ़ायदेमंद है, तभी आप लोग बुक के साथ जाओ, राइट। अब देखो बुक की अगर कॉस्ट की बात करें, प्राइस की बात करें, तो देखो 499 में आप लोगों की अवेलेबल है। तो देखो अगर आप ऑनलाइन मंगाते हो तो 499 में अवेलेबल है। अगर आप एकेडमी से ही लेते हो तो आप लोगों के लिए थोड़ी सी कॉस्ट कम पड़ जाएगी, 399 की अवेलेबल है, ठीक है। तो 399 की अवेलेबल है अगर आप एकेडमी में आकर लेते हो। और वैसे अगर हम बात करें तो 499 में आप लोगों के लिए बुक अवेलेबल है। अब कितने क्वेश्चंस हैं भाई? 5000, approximately 5000 question, 5000 plus questions आप लोगों के इसमें अवेलेबल हैं, जो कि आप लोगों के डिफरेंट डिफरेंट प्रीवियस ईयर्स में जितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं आप लोगों के, उन सब पर आधारित हैं। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के क्वेश्चन इसमें ऐसे डाले हैं जैसे कि आप लोगों को डायग्राम दिया गया है और उसके अकॉर्डिंग आप लोग 4 में से एक आंसर्स आप लोग मार्क कर सकते हैं। तो अब मैं आप लोगों के कमेंट्स रीड कर लेती हूँ कि आप लोग क्या बोल रहे हैं, क्या क्वेरीज है आप लोगों की, क्योंकि कमेंट्स बहुत सारे आप लोग कर रहे हैं। मैम डिस्काउंट दो बुक में, देखो डिस्काउंट तो दे दिया मैंने आप लोगों को, 100 रुपीज का डिस्काउंट दे दिया। देखो 399 में अवेलेबल है अगर आप एकेडमी पे आकर ही ले लेते हैं। यस, तो देखो सेंटर ऑफ द स्लैब, हाँ जी सही आंसर है आप लोगों का। मैम एफएम के क्वेश्चन कराओ प्लीज। तो देखो आप लोग क्लास में प्रेजेंट नहीं रह रहे हैं, बताओ आप लोग कम से कम क्लास को शेयर तो करो।
चलिए भाई, तो आज की क्लास को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं क्लास में, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नजर आ रहा है, EAD CIVIL OFFICIALLY, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। जैसे ही आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लोगे तो वैसे ही आप लोगों को क्लासेस की नोटिफिकेशन भी वहां पर मिलती रहेगी। तो आज था सैटरडे, तो आज की क्लास कंप्लीट होती है। कल संडे है, कल आप लोग अच्छे से रिवाइज करें चीज़ों को। चलिए।